Hello, welcome back to our channel akbuzz और आप देख रहे हैं TV Lounge. TV Lounge है हमारा वो सेगमेंट जहां हम डिस्कस करते हैं वीकली पाकिस्तानी ड्रामास को, उनमें जो जो भी हैपनिंग्स होती हैं उनको डिस्कस करते हैं और हमेशा की तरह मेरे साथ देते हैं मेरे दोस्त जो कि आज आ, वो एक फूलों का गुलदस्ता बने हुए हैं और उनका नाम है एहतशाम रमज़ान।
जी हाँ।
एहतशाम रमज़ान से उनके घर वाले भी उनको नहीं जानते लेकिन पूरी दुनिया उनको कहती है मून।
जी।
जी मून।
अच्छा, पिछली दफ़ा मैं फलों की टोकरी बन के आया था और आज मैं फूलों का गुलदस्ता बन के आया हूँ।
जी जी, और वो वाला गुलदस्ता जो कि मरियम ने दिया था जैन को, क्यों छोड़ दें?
छोड़ दें, दुश्मन
जो बात आपकी होती है वो आप कहते हैं छोड़ दें।
पकड़ के बैठ जाएं फिर बात को, बाल की खाल उतारे, मुझे क्या है।
पूछें अपने ऑडियंस से क्या हाल है आपके। <laughs> और आप हमें मिल रहे हैं, ये हमें मिल रहे हैं आज मौला जट के बाद।
कैसे हैं? हाँ, मौला जट के बाद हमारी मुलाकात हो रही है, ठीक है।
हाँ,
आप I hope कि आपको वो हमारे जो reviews and discussion and all that you know आपको पसंद आया हो और आपका वैसे Feedback तो बड़ा अच्छा आ रहा है ना।
बहुत अच्छा।
हाँ, बहुत माशाल्लाह खुशी होती है कि आहिस्ता आहिस्ता हम भी चलन में आ रहे हैं।
<laughs> चलन में कैसा रहा मून आपका वीक?
<laughs> हाँ, मेरा हफ्ता अच्छा था, शुक्र अल्लाह का। थोड़ा सा बिजी था, थोड़ा सा हेक्टिक था, but okay, life must go on and show must go on.
जी, और ड्रामों के एतबार से
ड्रामों के एतबार से देखें तो किसी भी ड्रामे में मेजरली कुछ भी नहीं हुआ सारे।
ठंडेस्ट वीक,
हाँ, मुझे मैं क्या मैं, मैं बैठा मैं सोच रहा मैं क्या क्या बात करेंगे भाई। अच्छा, किसी भी ड्रामे का ज़हन में इसके बारे में क्या बात, हाँ ठीक है, पैटी पैटी इश्यूज हैं, पैटी पैटी चीज़ें हैं, कोई मेजर कुछ डेवलपमेंट नहीं हुई किसी ड्रामे में।
कोई डेवलपमेंट नहीं, बोरिंग, बोरिंगेस्ट,
हाँ हाँ, ठंडे। हाँ, और एक दो जो नए स्टार्ट हुए वो भी फुस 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 बॉल।
ठुस फुस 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 बॉल, हाँ फुस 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 बॉल ही थी।
हाँ, बॉल बॉल गेंद शायद। हाँ हाँ,
हाँ, सो uh, इसी के साथ फिर हाँ लिस्ट बताएं आप।
लिस्ट बता दूं जो जो मेरे दुश्मन है उसकी लिस्ट बनाओ तो हमारे पास है Bakhtawar, Dushman, Habs, Badshah Begum, Bibi, Wehem, Pinjra, Meri Shehzadi, Fraud and Qalandar, जो कि एक नया ड्रामा है जो हम पहली दफ़ा ऐड करने जा रहे हैं और शायद आखिरी दफ़ा।
हाँ बनाओ जी जी जी, मेरी शहज़ादी। हाँ, और एक ड्रामा मैंने भी किया है, मैं सोचा मैं उसको ऐड करा लूँ, एंड that is Taqdeer.
Taqdeer.
वो मैंने देखा है, देखने के बाद मुझे रियलाइज़ हुआ कि ये नहीं देखना था।
हाँ, अरसलान अब बेटियां क्यों नहीं देख रहे,
<laughs> और यार वेरी घिसा पिटा या घिसी पिटी स्टोरीज ना मुझे पसंद नहीं है।
है ना? घिसी पिटी स्टोरी है, उसमें वही है कि फुफ्फो और दादी जो है वो लड़कियों को कहती हैं कि इनकी शादी हुई अपने अपने घरों की हो जाए और लड़कियां सुघड़ नहीं है, ये नहीं, बाप थोड़ा सपोर्टिव है, लड़कियों अपनी लाइफ में कुछ करना चाहती हैं, बस ये कहानी है।
ऐसे कई दफ़ा देख चुके हैं, बहुत देख चुके हैं इस तरह की स्टोरीज।
हाँ, काफ़ी सारे ड्रामे इस टॉपिक पे बन चुके हैं।
हाँ हाँ, तो इसलिए मेरा दिल नहीं कर रहा उसको देखने का।
हाँ हाँ हाँ,
सो, शुरू करें फिर कुछ टाइम वेस्ट किए बगैर
शुरू करें बगैर देरी किए।
बगैर देरी किए।
हाँ
तो सबसे पहला जो हम ड्रामा करने जा रहे हैं उसका नाम है Bakhtawar.
हाँ,
मेरी बिगड़ी बना दे।
जी मून, कैसा रहा Bakhtawar इस वीक?
हाँ, Bakhtawar इस वीक फॉरगेटेबल था।
फॉरगेटेबल।
मुझे समझ नहीं आती कि हम पाकिस्तानी राइटर्स, पाकिस्तानी लोग कब दो टके के लफ्ज़ से बाहर निकलेंगे।
एक तो दो टका और एक जो मैंने ऊपर ऊपर चीज़ लिखी हुई है वो जो एक उनका मोहल्ले वाला है, वो जो Saqib Sameer, is a very good artist.
हाँ। uh, हाँ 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 हाँ।
I feel like उसकी स्क्रिप्ट सिलेक्शन बहुत अच्छी है। ये कुछ समझ नहीं आई, बार बार उसकी रिपीटेटिव एक ही डायलॉग है, शरीफ दीन दरदार, शरीफ एंड दीनदार।
लेकिन मैं अरसलान उस अच्छा। हाँ हाँ दीनदार, हाँ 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 हाँ।
मैं तंग आ गया हूँ।
लेकिन मेरी बात सुने ना, अब उनके पास भी बेचारे के पास चॉइस नहीं, अच्छी स्क्रिप्ट्स कहाँ पे आ रही हैं? आप देखिए कितने अच्छे ड्रामे हैं जो बने हैं, मेरे ख्याल में तो कोई भी नहीं बने।
उनके साथ वो जो उनकी मिजना है, उनका नाम क्या क्या नाम है उनका, वो जो आ, उनके साथ आ, उनकी वाइफ है, हाँ उनका नाम मेरे ख्याल में मिजना है, ये सब
किसका? उनकी बीवी है? मुझे नहीं पता। मिजना या मनज़ा?
मिजना है, मिजना मिजना मिजना।
मिजना, मजना, मजना जो भी है।
वो भी जो है बेचारी को, वो इतनी अच्छी आर्टिस्ट है, मुझे वो बड़ी पसंद है, अच्छा काम किया, लेकिन उनको अच्छे करेक्टर्स नहीं दे रहे।
हाँ, और उन्होंने इस ड्रामे में भी अच्छा काम किया हुआ है। हाँ
वो सुनो चंदा में भी थी ना, वो बड़ा अच्छा उन्होंने किया था, लेकिन I feel है कि सुनो चंदा के बाद उनका ग्राफ बहुत ऊंचा जाएगा क्योंकि she is a good artist, but उनको एक वही कैरिकेचर से गंदे से करेक्टर्स दिए जा रहे हैं जिसमें कुछ करने को है ही नहीं।
हाँ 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 हम्म
uh, कहीं ना कहीं मैं इस दफ़ा एक चीज़ और ऐड करना चाह रहा हूँ कि अब अब ऐसा फील होने लग गया है कि अगर इस तरह के स्क्रिप्ट्स आए ना, जो अच्छे एक्टर्स भी हैं उनका पोटेंशियल ख़त्म हो जाएगा।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा, मैं यही सोच रहा था कि अ, मैंने यूट्यूब इस एपिसोड Bakhtawar के एपिसोड के बाद मैंने यूट्यूब पे कमेंट देखे, 80% कमेंट्स में ये लिखा था only here for Yumna Zaidi.
हाँ,
तो क्या युमना ज़ैदी पे रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं बनती कि वो एक अच्छी स्क्रिप्ट सेलेक्ट करें? बनती है ना।
if I if वो
वो सिर्फ ये देख रही हैं कि इस ड्रामे में मेरा जो काम है, मेरा टैलेंट खुल के सामने आ रहा है।
अगर हम Bakhtawar को ऐसे देखें कि हमने इसके टीजर ट्रेलर्स देखे हैं, सो तब मुझे लगता है कि it's a unique story but it's not executed.
हाँ, it's actually here and there and everywhere.
कुछ ना कुछ ऑब्जेक्टिव और कुछ डायरेक्शन ड्रामे की समझ नहीं आ रही, मतलब ये किस सिमत को जा रहा है, कुछ चीज़ें खा जाते हैं, कुछ बताते नहीं हैं।
हाँ, लॉस्ट लॉस्ट हो गया। हाँ, बिल्कुल ऐसे।
अच्छा खैर शुरू करते हैं कि करके।
हाँ,
सबसे पहले तो मुझे वो सचल की एक्टिंग डे बाय डे और ठंडी होती जा रही है। एक होती है मतलब एक होती है बुरी एक्टिंग, होती है ठंडी एक्टिंग। बुरी एक्टिंग और ठंडी एक्टिंग में फ़र्क ये होता है कि ठंडी एक्टिंग वाला एक्टर जो भी बात करेगा ना तो उसकी एक ही टोन होगी।
मैंने बहुत अच्छा, मैं इस चीज़ पे बहुत स्ट्रांगली बिलीव करता हूँ कि बहुत कम मॉडल्स हैं जिन्होंने अपने आप को अच्छा एक्टर बनवाया है, बहुत कम है।
जी
आप अंगुलियाँ, sunita marshall अच्छी एक्ट्रेस है, she was a model, she is a good actress, I agree.
ji Ji.
I उसके अलावा नादिया हुसैन भी कैरिकेचरिस्ट हैं।
हम्म अभी वो एक और लड़का आया था, वो तो अच्छा है, सचल,
और कोई मॉडल आप बताएं? सचल तो नहीं, सचल तो यही है <laughs> जो आहद है ड्रामे में।
सॉरी नहीं, एक वो दूसरा, वो जो किस्सा मेहरबानों वाला,
अच्छा वो, हाँ वो अच्छे हैं, उनका नाम खुशहाल खान है, वो बहुत अच्छे एक्टर हैं, ठीक है।
उनका नाम क्या है? वो अच्छे वो वो बहुत अच्छे एक्टर हैं। उनका भी वो आप ना, न, न, वहशी में मुझे उस दिन आप सही दिखा रहे थे, वो दैट वाज वेरी,
वहशी में, हाँ बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत इमोशनल, बहुत इमोशनल।
हाँ
तो बट
क्या कर सकते हैं?
सोचना क्रिएटर को चाहिए कि कौन सा मॉडल जो है जो एक्टिंग की तरफ जा सकता है और कौन सा मॉडल जो एक्टिंग की तरफ नहीं जा सकता।
और द थिंग is कि और ये भी मुझे कहीं ना कहीं डायरेक्टर को भी चाहिए, अगर उसने अच्छी शक्लें रखी हैं फॉर एग्जांपल ड्रामे को खूबसूरत चार चांद लगाने के लिए, फिर उन अच्छी शक्लों से काम भी लेना।
हाँ। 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 काम करवाएं, काम करवाएं।
अब प्रॉब्लम इस कि ऐसा नहीं है कि उसने कभी भी अच्छी एक्टिंग नहीं करी।
हाँ हाँ।
जब वो आया था उसने बम्बार्डमेंट किस्म की उसने अपनी एंट्री दी थी, लो भाई मैं आ गया हूँ।
हाँ।
और हमने अगर आप हमारा जाके पिछले कोई तीन चार हफ्ते पीछे चले जाएं और Bakhtawar का रिव्यू देखें तो हमने स्पेशली बोला था कि is a good actor, मतलब ये एक अच्छा एडिशन होगा।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ। एंट्री अच्छी थी।
बट अब I feel like कि वो ग्राफ ऐसे गिरता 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 बहुत नीचे जा रहा है, नीचे जा रहा है।
Down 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 down. हाँ।
आ, खैर अब आप कुछ और है।
अच्छा, मैं उसके बारे में कहूँगा, हुरिया के बारे में आपने पिछली दफ़ा कहा था, इस दफ़ा तो उसके कपड़े और बुरे हो गए। क्यों नहीं क्रिएटर ये सोच रहे हैं इस चीज़ को?
कपड़े इन जनरली कपड़े देखने में इतने बुरे नहीं हैं, बट वो करेक्टर रेलेवेंट नहीं है यार।
हाँ। करेक्टर रेलेवेंट नहीं है, करेक्टर रेलेवेंट नहीं है। हाँ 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 हाँ
फिर it means कि आपने उसके करेक्टराइजेशन पे काम ही नहीं की। करेक्टराइजेशन पे काम सिर्फ बॉडी लैंग्वेज के हद तक नहीं होती, वो कपड़े क्या पहन रहा है क्या नहीं पहन रहा वो भी मैटर करता है।
हाँ। अच्छा, ड्रामे में अगर आ जाए तो Bakhtawar को जब पता चला कि शीदे को उठा के ले गए हैं, तो शीदे ने एवं रैंडम किसी, सॉरी Bakhtawar ने एवं रैंडम किसी दरवाज़ा का घर का खटका के कहा कि मुझे फ़ोन दे दे, उन्होंने भी ऐसे करके फ़ोन बाहर निकाला।
जी। मैंने वो लिखा हुआ है।
ऐसे कौन से को कहाँ पे होता है
और ऐसे भी मतलब आज शायद होता हो छोटे मोहल्लों में अभी भी
मे बी, लेकिन Bakhtawar के तो हाँ, लेकिन वो इसलिए नहीं ना कर सकती कि वो बख्तू का नंबर है तो उसको पता ना चल जाए सेठ दिलावर को।
कि खुद के पास इतना प्यारा एक फ़ोन है, लेकिन वो जी जी जी।
But the issue here is कि कोई अजनबी किसी को एवं नहीं पकड़ा देता फ़ोन, मोहल्लेदार भी हो और सबकी नज़र में Bakhtawar एक अच्छी लड़की भी नहीं है ना, जिस तरह शीदे ने उसकी इमेज बनाई हुई है कि ये लड़की जो है she is not of good character.
अच्छा, एक मुझे ना इधर I want to add something, I want to add something.
हाँ। हम्म।
एक चीज़ दफ़ा मैंने देखते हुए भी रियलाइज़ किया, Bakhtawar एक तो मोहल्ले ने कहा ना कि वो अच्छी लड़की नहीं है, I am sorry to से वो ऐसे अच्छी लड़की है भी नहीं।
हम्म। हाँ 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 हाँ। हाँ, ये सच है।
बिहेवियर वाइज, बिहेवियर वाइज जब भी उससे कोई कोई बात पूछता है वो तो ऐसे पड़ जाती है, वो आज की नहीं पढ़ रही, वो सिंस चाइल्डहुड पढ़ रही है।
हाँ हाँ। पड़ जाती है। हाँ हाँ हाँ, पहली किस्त में ही उन्होंने दिखा दिया था। तो she is बेसिकली अ बदतमीज पर्सन ना।
हाँ, तो वो मुझे Bakhtawar थोड़ी बदतमीज़ लगी है।
हाँ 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 हाँ
अच्छा, एक तो ये वाला सीन, फिर शमून अब्बासी की एंट्री हो गई है एज पुलिस ऑफिसर।
हाँ। अच्छे लगे हैं, अच्छे पावरफुल परफॉर्मेंस है।
जी जी जी
अच्छा, एक मैंने छोटी छोटी डिटेलिंग हम नोट करते हैं। इन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जिन्होंने इनका रिश्ता रिश्ता पक्का किया था ना।
जी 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 जी
अब हुरिया उसको कह रही है सेठ दिलावर को, मलिक दिलावर को, कि हमारा रिश्ता पक्का हो, मेरी हमारी बात पक्की होने वाली है, जबकि वो हो चुकी है, इवन मंगनी का भी फंक्शन होने वाला है, तो अब जाके वो क्यों कह रही है, बात तो पक्की हो चुकी है।
जी।
तो थोड़े से राइटिंग फ्लॉज हैं, सोचना चाहिए था ना उनको कि बात तो पक्की हो चुकी है, कहती हमारी बात पक्की होने वाली है, होने वाली नहीं बहन हो चुकी है।
Yes, it's irrelevant, it's irrelevant. हाँ हाँ हाँ, ये मैंने रियलाइज़ नहीं की बात।
ठीक है।
हाँ, इसके अलावा फजीला कैसर भी पसंद है।
फजीला कैसर मुझे पसंद आई, बहुत अच्छा।
That scene was very powerful जब वो सेट के औरत वाली बात उसकी कि
हाँ हाँ बहुत खूबसूरत। उन्होंने कहा कि सारे वो उसका बाप उसको कहता है सारी औरतें एक जैसी ही होती हैं, नाराज़ हो जाती हैं फिर बाद में मान जाती हैं। उस पर फजीला कैसर के इतने प्यारे एक्सप्रेशन थे कि उन्होंने उनको उनको उस टाइम ऐसे दिखाया गया था कि वो कितनी इस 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 सोच से कितनी वो फेडअप हैं कि औरतें तो सारी एक जैसी होती हैं और औरतों को कितना नीचा दिखाया गया है और वो फ़ौरन उठ के वहाँ से वॉकआउट कर गई।
हाँ। और उनके मुंह पे वो आता भी है।
वो बड़े प्यारे एक्सप्रेशन थे फजीला कैसर के।
हम्म।
उसके अलावा ये हाँ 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 जी जी
एक एक मुझे डायलॉग बड़ा अच्छा लगा Bakhtawar का, एक था कि काम तो उतना ही है लेकिन अब थक गई हूँ।
हाँ अब थक गई हूँ।
That dialogue was very cute and Yumna acting तो अच्छी कर रही है।
हाँ हाँ एक्टिंग तो
हम एक्टिंग का तो सवाल ही नहीं, उस मेरे ख्याल में कहीं पे फ्लॉ नज़र भी नहीं है ना लगती है।
हाँ बख्तू जहाँ पे होती हैं वो बख्तू ही लगती हैं, Bakhtawar होती हैं तो Bakhtawar ही लगती हैं।
हाँ हाँ हाँ, युमना का तो इशू नहीं आ रहा। अच्छा एक चीज़ बड़ी बड़ी मुझे बड़ी अजीब सा लगती है, मुझे लगता है कि वो जो एक वो इशू जो लास्ट वीक ढका छुपा बताया गया था वो इशू बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड हो गया है।
हाँ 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 अब तो हो गया।
वो ऐसा फील भी हो रहा है क्योंकि उन्होंने उस चीज़ को कहा कि वो मुझ पर ट्रस्ट नहीं करती, यानी कि उसे बाकी वो कह रहा है कि एक लड़के के साथ उसने मुझे इशू बना दिया तो कल को तो कुछ भी हो सकता है।
हाँ हाँ जी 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 हाँ
सो, नौकर, पहले मुझे लगा था कि नौकर का सीन मतलब क्यों एक नौकर को इतना हाईलाइट किया जा रहा है, बट थिंग is thing is कि ये एक मसला बहुत नाजुक है।
हाँ उन्होंने बना दिया गया।
वो नहीं मसला ऐसा है कि इसको ओपनली नहीं डिस्कस कर सकते ना फॉर नेशनल टेलीविज़न, तो इसलिए वो ढके छुपों में कर तो रहे हैं, कर रहे हैं, लेकिन वो नज़र नहीं आ रहा।
हाँ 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 कर रहे हैं कर रहे हैं कर रहे हैं। हाँ हाँ कोशिश की जा रही है अपनी तरफ से
वो हम बहुत ज़्यादा सोच के फिर पता लगता है कि अच्छा इसलिए टूट रहा है, लेकिन वो हमें ठक करके लग नहीं रहा।
इसको इस तरह से दिखा रहे हैं।
एम आई राइट और रॉन्ग?
लग रहे नहीं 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 लग रहा, आप सही कह रहे हैं।
सही कह रहा हूँ ना?
हाँ सही कह रहे हैं। हाँ हाँ उसी वजह से है कि हाँ
रिश्ता टूटा उसी वजह से ही है जो, जो हाँ हाँ, तो अच्छा खैर एक और चीज़ मैंने इधर लिखी हुई है कि वो जो एक वो हुरिया का एक मोनोलॉग सा आया था, वो देखा था आपने?
मुझे मैंने इतना नोट नहीं किया।
वो जब न्यूज़ देख के वो कहती है कि अच्छा अब इसको मैं अपने कितना पैथेटिक था वो, वो कितना पैथेटिक था, उसमें कोई पावर ही नहीं थी, कोई मतलब लाइक फील ही नहीं आई कोई मुझे।
अब मैं करूँगी, हाँ ये करूँगी वो करूँगी वो करूँगी। हाँ बेचारी नई लड़की है ना, नई आई हो ना,
सो येस वो भी मुझे एक बड़े बुरा लगा। अच्छा एक वो है कि वो कहती है Bakhtawar की माँ कि तुम्हारा नतीजा आ गया है, अब जो करना है, मतलब वो नतीजा कब आएगा, पेपर तो हो गए हैं, ये सीन गुजर गया, लेकिन उसके कुछ दिन सीन बाद वो फिर वो पढ़ाई लग कर, तुम्हें ये चीज़ लगी थी अजीब, जब नतीजा आने लगा हम तो नहीं पढ़ते किताबें, है ना,
किताबें पढ़ रही है, किताबें पढ़ रही है बाबा। हाँ हम नहीं पढ़ते, रिजल्ट का वेट करते, रिजल्ट के बाद ही मेहनत करते हैं ना।
बाद ही तुम डिसाइड करोगी ना तुमने मजीद क्या पढ़ना है।
हाँ
ये भी एक चीज़ बड़ी अजीब लगी मुझे।
हाँ
फिर इसके अलावा एक और चीज़ मैंने इधर लिखी हुई है, वो ये है कि जो जितने भी अमीर लोग होते हैं, क्या अमीर लोग भी, हम तो चलो मिडिल क्लास लोग हैं ना, हमने जब गाड़ी ले भी ली तो हम कोई छः सात आठ महीने गाड़ी की सीटों के शापर नहीं उतारते, क्या अमीर लोग भी शापर नहीं उतारते?
वो तो फौरन उतारते हैं
तो फिर ये मलिक दिलावर की गाड़ी के शापर क्यों नहीं उतरे हुए थे?
यार। वो महंगी गाड़ी उन्होंने दी है Bakhtawar ड्रामे वालों को, उनकी जिनकी गाड़ी है वो बाद में ये ना हो गए उनको लताड़ दें कि भाई हमारी गाड़ी ख़राब कर दी आपने।
अच्छा खैर ये आपने बड़ी कोई नॉनसेंस रीज़न दिया है।
हाँ नहीं नहीं सही बात है यार, जिसका पैसा लगा है बेचारे का गाड़ी है वो तो ड्रामे वाले तो बर्बाद कर देते हैं प्रॉपर्टी।
तो जिसका पैसा लगा है वो मिडिल क्लास ही है, तो उसने इतनी बड़ी गाड़ी क्यों ले ली जिसके शापर ही नहीं उतारे?
नहीं वो क्यों मिडिल क्लास है, वो तो अपर क्लास है।
लेकिन वो ये चाहता है कि मेरी गाड़ी सेफ रहे।
आप लोअर क्लास नहीं क्या था?
आप आप लोअर क्लास, आप अपर क्लास है।
मैं लोअर क्लास हूँ।
हाँ। खैर तो लिप दुकान पे गई Bakhtawar लिप्स चीज़ें अपनी लेने, लड़का बन के बख्तू के रूप में।
अच्छा खैर। हाँ। हाँ। हाँ।
तो जब लिपस्टिक ले रही थी तो दुकानदार को नहीं लगा कि लेडीज़ है, क्योंकि मेरे ख्याल में पाकिस्तान में सारे लड़के लिपस्टिक लगा के घूम रहे हैं।
हाँ।
जब वो कहते हैं ना वो परफ्यूम दिखाना, कहता है ये लेडीज़ है, वो कहती है अच्छा मुझे पता है, मुझे दिखा दो। ये क्या लॉजिक था? मतलब लिपस्टिक क्या पाकिस्तान का हर लड़का लगाता फिर रहा है कि लिपस्टिक में नहीं उसने कहा कि ये लेडीज़ है, उसने परफ्यूम का कहा ये लेडीज़ है।
फ्लॉज हैं, बहुत फ्लॉज हैं, डायरेक्शन फ्लॉज बहुत ज़्यादा हैं।
फ्लॉज तो है। हाँ हाँ खैर फुल स्टॉप लगाए, आपके पास कोई पॉइंट नहीं है तो।
अच्छा खैर एक नहीं एक मेरा पॉइंट मेरे ख्याल में शायद रह गया है।
हाँ हाँ
आई थिंक उसके बाद मेरा ख़त्म हो जाएगा।
हाँ
बस नहीं, I think it's okay, done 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 done.
हाँ हाँ हाँ
अच्छा खैर सीधा आ गया बाहर, सो वो उसके नतीजे में, उस दुश्मनी के नतीजे, हुरिया के नतीजे में।
हम्म हुरिया
इसी के साथ ही I think Bakhtawar को लगाते हैं फुल स्टॉप। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट ड्रामा सीरियल की तरफ जिसका नाम है दुश्मन।
दुश्मन।
जी दुश्मन,
मैं नहीं तुम्हारा दुश्मन है हर दफा।
मैं ऐसे जर्नी जैसे जी Bakhtawar जैसे मैं ऐसे कहता हूँ, मतलब लाइक जी Badshah Begum, जी हब्स नहीं दुश्मन।
अच्छा ओके जी Badshah Begum जी हाँ बस हब्स। अच्छा okay, Dushman was very emotional episode, मुझे पसंद आई।
हाँ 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 हाँ।
आ, क्योंकि मैंने देखा कि जब
सबसे पहले मैं एक चीज़ ऐड कर दूँ, हम फिर आगे जाएंगे।
जी
शुरू के पाँच मिनट फिर आपने वेस्ट किए, That's very bad, कैरी ऑन.
फिर वही पिछली एपिसोड के थे। हाँ हम्म, अच्छा तो इमोशनल एपिसोड थी। वो कब्र पे गई सस्सी जो है वारिस की, और वारिस के फ्लैशबैक्स भी उसको आए और सारा कुछ वो अच्छा था। आ, उसके बाद जब वो वापस आती है तो वो जो उसकी मिट्टी कब्र की लेके आती है और वो सारा बड़ा इमोशनल सीन था मुझे इसमें।
अच्छा मेरा उससे रिलेटेड एक मसला ये है, मैं वो ये कह रहा था कि वो किस तरह से उस हवेली से निकल सकती है।
हम्म,
एक तो सोनी ससी है ना, वो ससी के घर वाले भी ढूंढ रहे हैं, आ, माई लाली वगैरह, और इधर भी इस पर कड़ी नज़रें हैं, और वो किस तरह से चली गई।
सस्सी हाँ ड्रामा है ना,
नहीं वो नहीं, मुझे इधर क्रिएटिव लिबर्टी नहीं बनती, नहीं नहीं देनी, वो समझ नहीं आई क्योंकि एट कुछ उसका कुछ एक जिस दिन रांझा भी आ गया, हाँ बेचारे, उस बेचारे को तो आजकल बहुत ही गंदा कर रहे हैं, रांझे को तो बहुत ही गंदा कर रहे हैं ना आजकल।
नहीं देनी। और वो उसी टाइम पहुंची हुई थी जब रांझा भी आया था। रांझे को ख्वाब आया,
वो ख्वाब बहुत मज़े का था, ख्वाब अच्छा था, वो जो ऊँट पे वो सवारी करके, वो शॉट प्रोड्यूसर की, डायरेक्टर की, कैमरामैन की बहुत ज़्यादा तारीफ बनती है, वो शॉट बहुत प्यारा था।
ख्वाब अच्छा था। हाँ वो कहता है कि मैं तुम्हारा साथ नहीं छोड़ूंगा। बहुत खूबसूरत काम है। हाँ हाँ
हम आए ना आपके सामने खड़े होने वाले। ओ बेवकूफ, मेरे हिस्से की मौत भी लेगा तू।
आ, अच्छा इसके अलावा एक और चीज़ मैं आ, कहना चाहूँगा कि इस कि जो ये उसकी नादिया अफगान की मैंने यहाँ पे तारीफ़ करनी है यार, और किसी भी कैरेक्टर को उठा लो ना, उनके एक्सेंट कहीं ना कहीं झोल खाते हैं, बट नादिया अफगान अब मुझे वो माई आ, वो ही लगती हैं,
कंसिस्टेंट नहीं है, कंसिस्टेंट नहीं है।
क्या नाम है उनका, माई माई लाली नहीं, दूसरी कौन थी, मलकानी बीबी।
माई लाली नहीं, मलकानी बीबी।
वो मुझे मलकानी बीबी ही लगती है, मुझे नादिया अफगान नहीं लगती।
हाँ, मुझे बड़ा पसंद आया वो डायलॉग जब वो अपनी बेटी को कह रही होती है कि तेरे लिए तो वो मर गया लेकिन मेरे लिए तो वो ज़िंदा है वारिस, और मुझे तो यहाँ वहाँ फिरता हुआ नज़र आता है।
हाँ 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 हाँ, मुझे वो याद भी आया सीन कि जब वो, वो नहीं देखती शक्ल, आखिरी कहती मैं अपने बेटे की वो शक्ल नहीं देखना, बहुत खूबसूरत।
हाँ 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 हाँ, बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत।
अच्छा खैर,
अ, बाकी माई लाली की चुड़ैलनेस के बारे में आप क्या कहेंगे?
माई लाली की चुड़ैलनेस से पहले मैं एक और चीज़ कहना चाहूँगा, जो आप रांझे और वारिस वाला सीन कर रहे थे, बहुत वो जो मैं पिछले कुछ अरसे से डिस्कस कर रहा हूँ कि केमिस्ट्रीज जो हैं वो कभी भाई भाई बहन भाई हों तो वो बहन भाई केमिस्ट्री नहीं लगती, या कोई इस आ, ये आपने मालिक और नौकर की जो केमिस्ट्री थी, that was so beautiful, so very very well executed.
हम्म हाँ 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 हाँ, नौकर हम्म हाँ
भाई सीखें कुछ इन चीज़ों से, ये चीज़ें इस तरह से प्रेजेंट होती हैं।
हाँ, इस तरह से दिखाते हैं।
वो लग, लग भी रहा था कि वो वाकई मालिक नौकर की एक अच्छी दो वो है, केमिस्ट्री है।
हाँ वो वाकई हाँ अच्छी एक बॉन्डिंग है। हाँ अच्छी बॉन्डिंग है।
हाँ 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 हाँ।
हाँ
अच्छा खैर, मुझे एक चीज़ बहुत तारीफ़ करनी है कि Maryam with the coat, Maryam with that black coat अच्छी गेम खेल रही हैं, क्योंकि वो ब्लैक कोट नहीं ना उतार रही अभी तक।
हाँ अच्छी अच्छी हाँ छोड़ दें, कर दी करती रहने दें। मैंने आपको बताया था कि इनके पास कपड़ों के इतने पैसे नहीं हैं। अब किसी चौथी पांचवी एपिसोड के बाद फिर हादी बिन अरशद वही कोट पहन के आ जाएगी तो आप क्या उनका बिगाड़ देंगे?
हाँ चलो कोई नहीं।
ठीक है, तो उनके पास वही कोट है, वो चेक वाला नीला और ग्रे कलर का।
हाँ हाँ हाँ।
ठीक है, सही है।
अच्छा एक और चीज़ में बड़े अच्छे एक डायलॉग था इसमें कि गुलाम मोहब्बत नहीं सिर्फ गुलामी कर सकते हैं, वो भी मुझे बड़ा रियलिटी है, लेकिन हम क्या कर सकते हैं उसके।
हम्म हाँ, गुलाम मोहब्बत नहीं सिर्फ गुलामी कर सकते। हाँ रियलिटी हाँ
अच्छा एक एक और भी डायलॉग जो मुझे बड़ा पसंद आया था, उसने कहा कि खेलने वाले को पता नहीं चलता कि वो क्या गलतियाँ कर रहा है। ट्रू, जब आप कोई गेम खेल रहे होते हैं ना, आपको क्योंकि अपना नहीं पता लगता कि ये मैंने गलती कर दी है, सो यस वो जो उसका तब पता लगता है कि हो हो ये तब असेसमेंट करने का वक्त मिलता है ना, तब तो असेसमेंट करने का वक्त ही नहीं मिलता कि आप क्या गलत करो क्या नहीं।
हम्म कर रहे होते ना तब आपको नहीं आइडिया होता। हाँ गलत कर दिया ये सही। जब एंड होता तब आपको पता चलता है मैंने क्या क्या लॉस कर दिया। हाँ
तो इस चीज़ को भी बड़ा प्यारा उन्होंने इस्टेब्लिश किया कि जो जिस तरह मरियम धड़ाधड़ हर चीज़ करी जा रही है करी जा रही है, तो वो वाकई प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है।
हाँ अब तो करी जा रही है चीज़ें।
Last scene which is a flaw, जो वो मुझे डिस्कस करना है कि वो बड़ा मज़ेदार जैन जो था वो चलता चलता आ गया, उसके साथ गार्ड चलते आ रहे थे हॉस्पिटल में, एकदम उसको याद आया मेरे साथ गार्ड चल रहे हैं, उसने फिर मुड़ के कहा दफ़ा हो जाओ तुम, फिर वो गए।
हाँ
वो मुझे बड़ा फनी लगा।
दफा हो जाओ यहाँ से, उन्हें सबको भूल दूंगा।
छोड़ देना।
मुना मुझे हर चीज़ ही कही जा रहे हैं छोड़ दें छोड़ दें,
देखो वो असल में गार्ड्स को सुने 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 गार्ड्स को उन उसने कहा था कि मुझे मरियम के घर तक पहुंचा दे।
डिस्कस कर रहे हैं मेरे साथ। हाँ हाँ,
गार्ड्स ने पहुंचा दिया, उनका ड्यूटी ख़त्म, उनका काम ख़त्म।
तो काफ़ी देर बाद क्यों याद आया कि छोड़ दें मुझे, दफ़ा हो जाओ।
मरियम से मुलाकात करनी थी ना उसने, फिर प्राइवेटली भी तो उसने मुलाकात करनी थी ना।
चलो आगे चलें, मूविंग ऑन।
मूविंग ऑन से पहले मुझे आप बताएं, मैंने इस दफ़ा सोचा कि दुश्मन का एंड क्या होगा, क्या दुश्मनी ही रहेगी या मोहब्बत जीतेगी एंड पे?
हाँ यार जिन लोगों ने दुश्मनी बरकरार रखी है I really want कि उनको सबक देना चाहिए।
हाँ इतना बड़ा ड्रामा बनाया तो फिर इतना तो
I really वांट लाली को मौत होनी चाहिए, गंदी वाली।
हाँ, गंदी वाली, हाँ
आ, मलकानी शायद सुधर जाए,
हम्म क्योंकि उसमें एक सॉफ्ट कॉर्नर है, उसमें है।
सॉफ्ट कॉर्नर है। सोनी, सॉरी सोनी है ना, उसको भी मारना चाहिए,
हाँ अच्छा हाँ चुड़ैल है वैसे वो भी।
चुड़ैल है, चंडालनी है पूरी।
हाँ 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 और सस्सी, सस्सी तो रहेगी।
जैन जिंदा रहे, सस्सी तो रहेगी जिंदा। हाँ शायद मुझे लगता है ये भी तो हो सकता है सस्सी की मौत पे सब ठंडे हो जाएं वारिस के जन्म के बाद, ये भी तो हो सकता है।
हाँ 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 हो सकता है। माई वड्डी
माई बड्डी तो बेचारी वो अभी वो देखते हैं क्या करते हैं।
और वो बाबा ठुस ठुस।
बाबा over confident, let's see.
हाँ Baba attitude एक।
By the way मेरी इनके मेकर से बात हुई है, they said कि अभी जो अगला एपिसोड आएगा ना, मतलब जो कि आज ऑन एयर हो रहा होगा मंडे वाले दिन, उसमें ऊँटों की रेस हो जाएगी।
जी जी
ठीक है, तो चलते हैं जी नेक्स्ट ड्रामा सीरियल की तरफ जिसका नाम है Badshah Begum.
फाइनली चलें। खैर बीबी, हाँ बीबी,
जी बीबी,
बीबी क्रीम लगाई कभी आपने?
नहीं मैंने कभी नहीं लगाई, नहीं
मैंने भी लगाई। मेरे कलर, मेरे शेड की तो बेसें ही नहीं आती ना क्रीमें आती हैं, तो मैं तो नहीं यूज़ करता,
बाहर मिलती हैं, यहाँ नहीं मिलती।
यहाँ नहीं मिलती। खैर
<laughs> क्यों इतने ठंडे पड़ गए
सेकंड लास्ट और इकतीस तीसवीं एपिसोड कैसी लगी आपको?
जी? तीसवीं एपिसोड निकली Badshah Begum की। या मुझे जुलेखा का करेक्टर बड़ा अच्छा लग रहा है, मतलब बड़ा क्यूट सा है मुझे।
हम्म जुलेखा एक बड़ी सेंसिबल लड़की है, हालांकि जिस तरह के माहौल में वो पली बड़ी है।
Zulekha should be Badshah Begum in the end,
हाँ जुलेखा को Badshah Begum होना चाहिए एंड पे, क्योंकि वो बड़ी सुलझी हुई है।
है ना?
हाँ अब चाहे उसके डिसीजन जो हैं वो थोड़े से कभी कभी,
हाँ, लेकिन Badshah Begum शादीशुदा नहीं ना हो सकती।
हाँ तो हो सकता है कि पीरापुर बदल जाए।
Let's see.
ये तो दिखाना है सज्जी गुल ने, साजी गुल ने।
हाँ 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 हम्म।
अब देखिए आखिरी किस्म क्या करते हैं साजी गुल,
मैंने मैंने नहीं रियलाइज किया कि जुलेखा हर एक के लिए केयर करती है।
सोचती है।
हाँ बहुत अच्छा करेक्टर है जुलेखा का। अच्छा शुरू के दस मिनट वेस्ट ऑफ टाइम थे, मतलब अगर बख्तियार को मारना था शुरू में ही मार देते जब वो घर से निकल रहे थे।
हाँ हाँ फिर गाड़ी में कम।
पहले उन्हें घर से निकाला, फिर वो गाड़ी में बैठे।
अच्छा मैं, मेरा एक सवाल है, बख्तियार और जहाँ आरा गाड़ी में बैठे हुए हैं, बख्तियार इतना उल्लू का पट्ठा है, उसने गाड़ी के शीशे को खोले हुए थे, गाड़ी में एसी नहीं था, शीशे बंद करके एसी चला लेता।
पीरापुर में ठंड होती है, सभी शॉल लेके फिरते हैं।
अच्छा चलें छोड़, चलें ठंड होती है तो शीशे बंद करता ना,
ओह हाँ सॉरी।
ठंड होती है शीशे बंद करता। और साफ उन्होंने दिखाया है कि मुराद सामने बैठा हुआ है, उनको मुराद नजर ही ना आया इतनी बड़ी गाड़ी में, गोली चला के वो चला गया। थोड़ा सा रियलिस्टिक बना दिया करें सीन को, थोड़ा सा बिलीवेबल बना दिया करें। इतना अनबिलीवेबल था कि मुराद ऐसे रैंडमली गाड़ी में बैठा हुआ है सामने उनके, उनको नजर नहीं आया और गोली मार के चला गया बख्तियार को। तो मुझे ये थोड़ा सा वो लगा, ओवर ड्रामेटिक लगा, हकीकत के करीब नहीं लगा।
हम्म ड्रामेटिक लगा। अच्छा हकीकत। अच्छा मुझे ना Badshah Begum में तब बड़ा मज़ा आता है जब जुलेखा ना वो जो खलीफा नवाज है और ये जब इकट्ठे होते हैं ना शाहजेब, वो उन दोनों को लाजवाब करती है।
हाँ खलीफा नवाज, हाँ हाँ बड़ा मजा आता है। हाँ हाँ हाँ
जब उनको समझ नहीं आता ना इसको क्या कर रहे हैं, तो एंड में ना शाहजेब से कहता है बकवास बंद करो, मुंह बंद करो, चले जाओ यहाँ से।
हाँ बस चली जाओ, चली जाओ यहाँ से। हाँ हाँ
वो बड़ा फनी लगता है मुझे। खैर लेकिन अच्छा सीन होता है वो।
मियाँ बीवी के रिश्ते में यही होता है जब हस्बैंड के पास दलील ना हो तो।
हाँ वैसे अच्छा एक चीज़ मुझे बताएं, वो जो अजीब वो Badshah Begum की औरतें, वो जो पर्दा वाला सीन है, वो जो आके भी Badshah Begum बैठी होती है जिसने अनाउंस करना होता है कि शाहजेब जो है वो है, उधर तक तो चलो ठीक है।
हम्म।
फिर उसके बाद जब वो मुराद पकड़ा जाता है, मुराद को वो गवाही दे देती है गुलनार, और मुराद को गोली लगने लगती है, और जब वो एग्जीक्यूट होने लगता है, आप नोट किया लड़कियां खड़ी हुई हैं ऐसे, इधर पर्दा है, ये लड़कियां खड़ी हुई हैं, बैक एंड पे मर्द सारे खड़े हैं, ये फिर कौन सा पर्दा है?
हाँ। सबके पर्दे हट गए हाँ। हाँ हाँ। एक कोई पर्दा नहीं, ढकोसला है बस, ढकोसला है, सौ फीसद ढकोसला है।
ढकोसला है ना। मैं ये ऐड करवाने लगा हूँ यहाँ पे कि पर्दा सिर्फ लड़कियां यहाँ साइड पे खड़ी हैं, पीछे वो सब देख रहे हैं उन्हें।
हाँ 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 हाँ।
ये क्या मतलब पर्दे वाली <laughs> अजीब फिल्म चलाई है, और उन्हें नजर भी नहीं आ रहा कि इन्होंने Badshah Begum चेंज की हुई है,
देखिए अवाम को पागल बनाया जा रहा है, ठीक है।
पागल बनाया जा रहा है। ठीक है। अच्छा ये आ, मुझे ये गुलनार का ना ये गोली वाला स्टंट समझ नहीं आया, गोलियों वाला
मुझे तो समझ नहीं आई कि गोली उसने मारी कहाँ पे है।
मतलब नहीं, पहले उसने गोलियां निकाली, फिर उसने एक गोली डाली, फिर वो उसने यूं की। पहले तो मुझे एक बात बताएं, गुलनार को पिस्तौल चलाने किसने सिखाई है?
बड़ी परफेक्ट उसने गोली चलाई है, जाके कहाँ लगी ये नहीं पता, बस चल गई है।
वो सब छोड़ दें, लेकिन गुलनार को पिस्तौल चलानी किसने सिखाई है? लगाए तो जो निशाना तो जो मर्जी, ये तो इतने कोई दबे लोग होते हैं इनको, उसने बड़ी मजेदार वो गोली खोली, पहले पहले सारी गोलियां निकाली, फिर उसने बड़े मजे से ऐसे गुला घुमाया, फिर उसने गोली चलाई।
अनप्रिविलेज्ड लोग होते हैं।
फिर मुझे लगा अभी ये शायद गेम करेगी, पहले अपने पे मारेगी, फिर उसे मारेगी, फिर वो एक गोली का क्या रेलेवेंस थी?
हम्म।
मुझे कोई अंडरलाइंग मीनिंग समझ नहीं आया। आपको आया?
उस बेचारे के, हाँ नहीं क्या हो गया है।
आया नहीं? आज तो कुछ डिस्कस करने को नहीं है। अच्छा खैर, रोशन आला इवेंचुअली पागल हो गई हैं, जो मैंने कहा भी था कि वो पागल हो जाएंगी, वो हो गई हैं।
हम्म। एक्टिंग
बुरी
इतनी ओवर द टॉप थी, इतनी ओवर द टॉप थी कि जैसे वो बचपन में नहीं हम स्कूलों में एक थिएटर किया करते थे या स्कूल में जो परफॉर्मेंस होती उस लेवल की एक्टिंग थी इसमें।
नहीं, मुझे नहीं पसंद आई,
वही तो कह रहा हूँ ना, नहीं पसंद आई, वो बहुत कैरिकेचरिश पागल थी, नेचुरल पागल नहीं थी।
नहीं पसंद आई। क्या एंड होगा इसका?
इसका एंड आखिरी किस्त रह गई है तो जहाँ आ रहा तो Badshah Begum नहीं बनेगी, अगर बना दिया तो फिर क्या।
आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो? मुझे तो भूल जाएगा ये ड्रामा। हाँ खैर, कैसर हवेली में भी इशू शुरू हुए हुए हैं।
हम्म,
इतनी अच्छी यार, मैं एक बात बताऊं, ज़ारा अच्छी एक्टिंग कर रही है, आ, यासिर अच्छी एक्टिंग कर रहा है, फरहान इतनी अच्छी एक्टिंग, क्या शूट इतना अच्छा हुआ हुआ है, बहुत बहुत सॉरी टू से, हम टीवी का वर्स्ट प्रोजेक्ट अगर मैं कहूँ।
हाँ फरहान इतनी अच्छी एक्टिंग कर रहे हैं, तानिया हुसैन इतनी अच्छी एक्टिंग कर रही हैं। हाँ सोल की बहुत कमी है, वो ज़िबाइश है।
अच्छा ये भी कोई वही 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 ये भी ज़िबाइश ही है, और दोनों में ज़ारा नूर अब्बास हैं,
<laughs> आजकल चलने वालों में से शायद। हाँ हाँ तीसरा भी एक ज़ारा नूर अब्बास का ही है, दीवार शफ।
लेकिन वो उस, उसमें तीसरी चौथी एपिसोड में उनकी डेथ हो जाती है। <laughs> तो चलते हैं जी नेक्स्ट ड्रामा सीरियल की तरफ।
<laughs> चले हाँ, मैं ऐसे करने लगा था।
करो,
<laughs> चलते हैं नेक्स्ट ड्रामा सीरियल की तरफ।
Which is Habs.
जाने ना
जी मून मैं ना मुंह खोली।
Habs में इस एपिसोड में कोई इतना ख़ास कुछ नहीं हुआ आयशा और बासित से रिलेटेड।
अच्छा पहले पहले सबसे पहली बात ये कि इस आ, अब Habs ड्रैग होगा I feel like episode 23 है, तीसरी तेईसवीं एपिसोड से शुरू किया है लेकिन अब शायद शुरू होगा।
हाँ हाँ हो रहा है, होना शुरू हो गया। हाँ
The thing is कि अगर अब हम इस एपिसोड की बात करें तो चूंकि लास्ट वीक कैचअप वाला scene got too much
viral, तो सारी एपिसोड ये उन्हीं को डेडिकेट कर दी ना उन्होंने।
viral, तो लेकिन मुझे ऐसा फील होता है कि आ, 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 कि शायद मुसद्दिक मलिक ने ना करना हो, लेकिन आ, आप आपको ये पता है कि ड्रामा शूट ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा शूट करते हैं, फिर इनकी मर्ज़ी होती है कि इनमें से क्या रखें क्या ना रखें।
हाँ। अच्छा सीन काटते हैं, ये मूवीज की तरह होता है, मुझे नहीं आइडिया था।
हाँ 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 हाँ। सो I feel like कि इन्होंने उस उस वाले प्लॉट को ज़्यादा हाईलाइट करना शुरू कर दिया है, that Zoya one, मतलब क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा इस वक्त ज़्यादातर दो
हाँ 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 वो आधी एपिसोड मेरे ख्याल में जोया और उसकी थी।
आधी जोया है उसकी थी, आधी सबा फैसल उसकी थी।
हाँ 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 आयशा और बासित तो पूरी एपिसोड में कहीं भी नहीं।
यस यस यस। अच्छा खैर आयशा और बासित का एक सीन बड़ा अच्छा था, that was very underlying meaning उसमें था, जो जो टैक्सी वाले को कहती है राइट लो फिर लेफ्ट लो, लेफ्ट नहीं तो राइट लो और फिर घूम जाओ, तो it means कि वो ऐसे ही है, मतलब यही उसका वो उसका करेक्टर, वो उस वक्त की उसकी मेंटल स्टेट को वो बयान कर रही थी कि राइट लो लेफ्ट, राइट लेना नहीं तो लेफ्ट ले लो और फिर घूम जाओ, मतलब that was so beautiful.
हाँ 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 घूम जाओ। हाँ हाँ ऐसे हाँ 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 घूम हाँ
और उस वक्त उशना के जो डायलॉग जिस तरह डिलीवरी थी वो वो उनकी मेंटल स्टेट को और ज़्यादा हाईलाइट कर रहा था।
डिलीवरी
So yes that scene was so beautiful.
हाँ हाँ हाँ
खैर वो जो जोया ने चोरी तो करनी थी, जब वो उन्होंने जैसे ही पाँच लाख उसके बाद तभी मुझे रियलाइज़ हो गया था।
क्यों ये आदतन चोरियां कर रही है, इसको क्या फायदा होगा?
तो मोना आपको नहीं पता जो चोर होते हैं वो आदतन भी चोरी करते हैं, ज़रूरतन कोई देखें जो जिन लोगों को ज़रूरत होती है ना वो लोग बहुत आ, वो लोग चोरी इतनी नहीं करते, ज़्यादातर चोरियां होती ही आदतन हैं।
हाँ वैसे ये भी है। हाँ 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 आदत वाले ज्यादा करते हैं। हाँ हाँ
सो वो तो खैर वो था। खैर उसका प्लॉट मुझे कम ना कहीं कभी कभी फनी भी लगता है, वो तो मैं वो नोट किया ना जो शीट मास्क लगा के बैठे हुए थे।
हाँ हाँ बड़ा प्यारा क्यूट से क्यूट मोमेंट थे उन हस्बैंड वाइफ के, हस्बैंड वाइफ के क्यूट मोमेंट।
हाँ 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 वो हस्बैंड तो खैर उसका बेचारा बोंगस है, वो बड़ी चंडालनी है।
हाँ वो दिखाया उन्होंने आमिर इस तरह का है ना कि वो एक पैम्पर्ड चाइल्ड है, माँ बाप ने बड़े लाड प्यार से पाला है क्योंकि एक इकलौता है।
हाँ हाँ हाँ। खैर मैंने एक चीज़ और रियलाइज़ की, उसका ससुर is very good,
हाँ वो बंदा अच्छा है, उसकी सोच भी अच्छी है, लेकिन सास भी जस्टिफाइड लगती है मुझे।
वो अच्छा है, सास थोड़ी सी उसकी सोच अच्छी है, वो थोड़ा
ऐसे एकदम आपके सर पे कोई लड़की रैंडम लड़की आके बैठ जाए तो मेरे ख्याल में आप यही करोगे, आपको एक्सेप्ट करते हुए टाइम लगेगा ना किसी भी लग, इंसान को।
आपको ठीक लगी। हम्म हम्म
और वैसे भी उसके ने जो बात की है वो बिल्कुल सच है कि घर में चार लोग हैं, चारों में से किसने चोरी, तुम तो करें करोगे नहीं, तुम्हारा बाप अपने पैसों क्यों चोरी करेगा, और मैंने खुद रखे तो मैं क्यों चोरी करूँगा, तो यही है, तो वो सही है ना, उसका जस्टिफाइड है।
हाँ, ठीक है। अच्छा खैर अब हम सबा फैसल वाले प्लॉट में आ जाते हैं।
हाँ हाँ
एक तो सबा फैसल का वो ब्रेकडाउन सीन था, उधर मुझे एक बात करनी है कि वहाँ पे आवाज़ ठीक नहीं थी, वो आवाज़ बहुत बुरी थी।
हाँ अच्छा मैंने नहीं नोट किया।
इसके अलावा दूसरी जो चीज़ थी, मतलब वो बड़ी मिस मतलब हम आपसे मैंने तुम्हें पहले बताया था कि मैं गलतियाँ एक्सपेक्ट नहीं कर हम नहीं एक्सपेक्ट कर सकते तो मैं इस तरह की गलतियाँ नहीं एक्सपेक्ट कर सकता।
हम नहीं एक्सपेक्ट कर सकते। हाँ। हाँ।
सेकेंडली एक और चीज़ भी जैसे वो घर को बार बार कहती है कि घर बरसों से मैं चाह रही थी कि ये घर हालांकि फिर आयशा बाद में से कहती भी है कि मैं एक साल हो गया इस घर को तो वो नए घर में आ जाएंगे।
हाँ। हाँ।
सो वो एक थोड़ा सा क्योंकि
नहीं, मेरे ख्याल में उसकी उसकी मुराद ये थी कि मैं अपना घर बरसों से चाहती थी कि हमारा अपना घर हो, हम किराए से हट जाएं।
नहीं कहती बरसों से मैं चाह रही हूँ कि ये घर मेरा अपना हो तो तो खैर वो बड़ी मज़ेदार वो वैसे फंसी हैं पत्थर के नीचे आई हैं कि ना वो आयशा के आगे उगल सकती हैं ना निकल सकती हैं वो इस तरह के सिचुएशन में फंस गई हैं और ऊपर से उन्होंने वो उसको कमिट भी कर दिया है आ, दूसरी वाली पार्टी के साथ
शायद हाँ, हो सकता है, हो सकता है तुम्हें पता है चीज़ें मिस हो जाती हैं मेकिंग में, ना उगल सकती है ना निकल सकती है। हाँ हाँ, उसकी बहन को, दिलावर की बहन, दिलावर नाम है उस लड़के का, यावर, यावर की बहन को कह भी दिया कि आयशा की शादी
यावर की हाँ हाँ। सो, लेकिन अगर मैं Habs की रेटिंग करूँ एपिसोड वाइज तो वर्स्ट एपिसोड एवर वर्स्ट वर्स्ट अभी तक के।
कुछ भी नहीं हुआ था। हाँ हाँ, बासित तो था नहीं, थोड़ी सी बस सोहा के साथ उसकी मुलाकात थी, बस that's it.
हम्म सुबह भी आ गई वापस
सोहा भी आ गई वापस, तो
मायूस होके।
हम्म, अजीब उन्होंने वैसे डाल दिया, इस ट्विस्ट की ज़रूरत नहीं थी।
हाँ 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 नहीं थी ज़रूरत। यस you right.
हाँ हाँ, चलें,
अच्छा सो मूविंग ऑन चलते हैं जी इस वीक के सबसे बेस्ट ड्रामा सीरियल की तरफ which is Wehem.
पिछले तीन चार हफ्तों से बेस्ट ही जा रहा है।
कैसा जा रहा है Wehem? हो रहा है Wehem?
ठक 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 सीरीज ऑफ इवेंट और सब सरप्राइजिंग।
हाँ एग्रीड।
उसको कॉल आई किसी की, नसीम को।
अभी देखो अच्छी बात यह है कि यार सेवनटीन एपिसोड है, क्यूरोसिटी मेंटेन है, ऐसा नहीं है कि वो मतलब आप थक गए हैं।
हाँ हाँ, मेंटेन्ड है, मेंटेन्ड है। हाँ हाँ,
आ, जैसे हम संगे माँ की बात करते हैं या हम कहाँ के सच्चे थे की बात करते हैं, वहाँ आप क्यूरोसिटी से थक गए थे, मतलब आपने सभी पॉसिबल इवेंट्स अज्यूम कर लिए थे कि ये हो सकता है ये हो सकता है, अच्छा ठीक है होगा देखी जाएगी, तो वही हुआ।
हम कहाँ के सच्चे थे की बात करते हैं। हाँ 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 हाँ
जब आप जब आप आ, लंबा पीरियड दे देते हैं ना चीज़ों को सोचने के लिए, तब आप हर सिचुएशन के लिए रेडी होते हैं, तो जब वो चीज़ आपके सामने आती है ना तो आपको ठक करके नहीं लगती।
हाँ
इन Wehem अगर हमें अभी क्यूरोसिटी है भी ना तो वो क्यूरोसिटी मेंटेन है, हमने अभी तक उनको
हाँ। असल में आपको बताऊँ, इन्होंने बड़ा इंटेलिजेंटली ये ड्रामा बनाया है Wehem।
हाँ।
इन्होंने पहले पाँच छः किस्तें ड्रैग कर दी, बीच में ड्रैग नहीं कर रहे, बीच में ऐसे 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 बढ़ा है। पहले पाँच छः किस्तें ड्रैग थी, आप देखें कुछ नहीं हुआ था पहले पाँच छः किस्तों में।
हाँ नहीं, लेकिन मुझे आपको याद है मुझे पहली पांच किस्तों में ज़्यादा अच्छा लगता था मुझे तब मैं तब तब नो तब it was all about characterization
हाँ, तब तब it was all about Rukhsana ना। हाँ हाँ, करेक्टर आर्क डेवलप हो रहे थे।
हो रही थी, which is a very smart move.
हाँ हाँ,
मुझे ऐसा लगता है कि उन्होंने हमें उनकी कैरेक्टर्स के अंदर उन्होंने हमें घुसा दिया।
मूव, हाँ हाँ हाँ
मतलब मुझे एक टाइम ऐसे लगता था कि जैसे वो चीज़ें सोच रही है ना रुखसाना, वो सोच गलत रही थी।
हाँ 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 हाँ, उसके पीछे क्या है।
जब हम ईशल की, हालांकि हमें पता ही नहीं रुखसाना की क्या बैक स्टोरी है, क्या उसके साथ चल रहा है, लेकिन तब भी हम ईशल की स्टोरी के साथ कनेक्ट कर जाते थे।
हाँ हाँ
इसके अलावा जब वो अपनी सास को फेक वहम वाली तब भी हम रुखसाना को जस्टिफाई कर लेते थे।
हाँ हाँ।
तो यस अभी जो चल रहा है वो तो एक और ही लेवल पे जा रहा है।
एक डिफरेंट डायरेक्ट डायमेंशन उसने बिल्कुल चेंज कर ली, वो डायमेंशन अच्छी है, बुरी नहीं है।
हाँ हाँ। और मुझे एक चीज़ बड़ी अच्छी लगती है, वो जो सायरा का करेक्टर है वो जैसे थक गया है, वो पछता भी रहा है, तो वो उसके मुंह पे भी आ रहा है कि वो वाकई थक चुकी है अब, वो कहती भी है।
हाँ हाँ बिल्कुल आ रहा है। हाँ।
So yes that was very cute. और इसके अलावा
अच्छा, नसीम को किसकी कॉल आई होगी?
ये मैंने आपसे पूछना था, और वो गई कहाँ है?
नसीम, मुझे भला क्या लगता है, उसने जो खावर को धमकियां दी थी ना, खावर ने इसको नया घर ले दिया है माँ बेटी को कि तुम रुखसाना की जान छोड़ दो, अपनी ज़िंदगी अलग से बसाओ माँ बेटी।
हाँ
शायद
एक ये सेकंड, मुझे ये भी लगता है कि कहीं ना कहीं खावर अब रुखसाना को तबाह भी करना चाहता है,
वाकई नो
तो फिर वो जाते जाते वो वाला शोशा क्यों छोड़ के गई है कि ये मेरा, ये तुम्हारी माँ वो है।
नसीम तो बात करना चाहती है ना, अपनी खावर का है।
हाँ तो वो खावर ने उसको फ़ोन करके कहा होगा ना जाके अब कह दो।
खावर क्यों?
What do you think?
शायद शायद
लेकिन अगर खावर की प्रॉब्लम है अनवर रुखसाना से, तो उसको अनवर से भी होनी चाहिए, अनवर को खावर से होनी चाहिए ना।
हाँ हाँ। और खावर को, और खावर को तो बिल्कुल भी रुखस- रुखसाना से प्रॉब्लम, वो तो उनको कॉल करता है, वो तो कनेक्शन में है।
<laughs>
उनका रोमांटिक आई कांटेक्ट नहीं देखा लास्ट सीन में, इतना खूबसूरत। मैंने नीचे यूट्यूब पे कमेंट देखा कि मैंने कमेंट देखा, मुझे बड़ा प्यारा लगा कि it's good to see older couples romance ना, बड़ी प्यारी चीज़ है।
I think Babar is hiding something, Khawar is hiding something. हाँ वो अगले एपिसोड में वो रोमांस तो डेवलप होना है, तब ईशल की प्रॉब्लम स्टार्ट होगी, क्योंकि वो घर से तो नहीं, वो ज़िंदगी भर वो जो धमकियाँ देती देती वो निकल आई।
हाँ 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 हाँ, वो निकल गई है।
और वो वो सीन बड़ा प्यारा था जब वो निकलती है और उसे कहती दरवाज़ा बंद कर देना, वो बड़ा क्यूट सीन था वो।
हाँ हाँ बहुत खूबसूरत।
तो जब फिर वो पीछे OST भी चलती है।
हाँ हाँ हाँ
इसके अलावा एक चीज़ उधर मैंने कहनी थी कि डीएनए टेस्ट का सिग्नल आ गया है, वो कह रही है जिस तरह कह रही है मोहल्ले में बात करते हैं टेस्ट करा लें, तो शायद टेस्ट भी हो जाए।
हाँ टेस्ट होता है।
आ, एक लास्ट चीज़ मैंने कहनी थी कि which is a flaw of this week, जब वो घर से निकलती है she was wearing nude lipstick, जैसे उनके घर जाती है तो वो न्यूड लिपस्टिक रेड में चेंज हो जाती है, और वो एक बड़ा सा बैग भी लेके जाती है, तो जब वो, वो उनके साथ नहीं होता।
hmm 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 अच्छा चलो वो नहीं होता।
सो ये ये दो छोटे छोटे फ्लॉज मैंने नोट किए थे।
हम्म, ठीक है, हाँ कोई नहीं, खैर है।
<laughs> So I think that's it.
That's it बस।
कुछ रहता है आपका? आई थिंक हमने सारा ड्रामा डिस्कस कर लिया।
हाँ लेकिन मुझे इसमें ना झलक नजर आई थोड़ी सी। आ, अच्छा मैं ये कहना चा- पूछना चाह रहा था आपसे कि अब क्या डायनामिक्स है रुखसाना के और खावर के।
मैंने ये आपको पता है मैंने इस पे बड़ा बड़ा लिखा है, ये चल क्या रहा है Wehem में?
मैं बताता हूँ, मैं बताता हूँ।
हाँ
रुखसाना की पहले शादी हुई खावर से, जिससे हुआ फरीद, जिससे हुआ फरीद।
हाँ, तीन महीने के बाद। अच्छा हाँ
फरीद हुआ, इनके दरमियान कोई इशू हुआ क्योंकि खावर शायद कहीं अपनी काम में बिज़ी हो, बिजनेस में हो कहीं, या किसी वजह से इनकी हो गई डिवोर्स।
हम्म
शादी हुई अनवर से,
ओके,
अनवर से शादी हुई, जुनैद पैदा हुआ, अनवर ने दे दी डिवोर्स, हो गया हलाला। अब दोबारा वो खावर की बीवी है।
ओ my God, ये तो कोई बहुत ही क्रिटिकल, ऐसा नहीं हो सकता।
Rukhsana. जी ऐसा हो सकता है, हलाला हो गया है।
How do you know?
अब वो क्यों उसके घर गई है खावर के घर? Because she is her his wife. और उसने घर क्यों लेके दिया? अगली एपिसोड का जो टीजर आया है कि खावर और रुखसाना एक साथ है, क्यों? Because they are husband wife. Khawar ने रुखसाना से दूसरी शादी की हुई है और दूसरी दफ़ा की हुई है।
अभी बहुत क्वेश्चंस हैं जिनके आंसर होने हैं।
मेरी ये प्रेडिक्शन है, देखो सच होती है कि नहीं, वैसे नॉर्मली मेरी नहीं होती, लेकिन let's see. <laughs>
मैं, मैं मुझे ना ये बहुत स्ट्रांग नहीं लग रही वैसे, है भी अगर आप उसको लॉजिकली लेके चलें तो है, but I don't think so.
शायद, हाँ हाँ शायद, चलें let's see let's see.
चलो Moving on, चलते हैं नेक्स्ट ड्रामा सीरियल की तरफ, आ, जो कि बड़ा ठंडा जा रहा है।
मेरी शहजादी <laughs> अब मैं आपको कहूँगा ना जैसे आप मुझे कहते हैं।
जी मून मेरी शहजादी।
<laughs> यार बाबा जी को मुझे अभी तक समझ नहीं है शबीर जान को कौन सी बीमारी बीमारी है।
हाँ, क्योंकि जब उनका <laughs> उनको हाई ब्लड प्रेशर है,
तो हाई ब्लड प्रेशर बंदा ऐसे संगीन बीमारी है कि बंदा,
मास्क लगा के चलता है।
हाँ।
नहीं, मुझे एक चीज़ मेकर से पूछनी है, आपने इतना पैसा लगाया है, आपने वो मशीन भी लगा दी जो उसके सारे स्टैट्स बता रही है, ऑक्सीजन उस बंदे की परफेक्ट जा रही है मास्क उतारे हुए, लेकिन फिर भी उसको फिर जब भी वो बाहर जाता है तो मास्क लगा लेता है।
हाँ। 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 हाँ, फिर भी मास्क बेचारे को लगाया हुआ।
उस मशीन के ऊपर ऑक्सीजन परफेक्ट जा रही है 92%।
हाँ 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 हाँ, जो कि मैं <laughs>
अल्लाह की कसम मैं झूठ नहीं बोल रहा, उसका मास्क उतरा हुआ था, उसकी ऑक्सीजन 92% ही चल रही थी, लेकिन फिर जैसे ही वो कुछ उन्होंने ज्यादा बीमार दिखाना उसके मुंह पे ऑक्सीजन लगा देते हैं। वाई? कोरोना वायरस है।
यार मैं तो सबसे पहले ये पूछना चाहता हूँ कि कोई बीमारी बता देते एटलीस्ट।
हाँ, कोरोना वायरस।
कोविड है अंकल को? कोरोना वायरस है?
हाँ,
<laughs> नहीं है अंकल को कोविड नहीं है, अंकल को कोई और संगीन बीमारी है जो हम बता नहीं सकते ड्रामे में ना, छुपा सकते हैं, जिसका दुनिया में इलाज नहीं है भाई।
वो अमेरिका में भी।
अमेरिकन डॉक्टर आगे, देसी अमेरिकन डॉक्टर, उनसे भी इलाज ना हुआ ना, उसको बाहर भी नहीं भेज सकते।
हम्म हम्म
उन्होंने कहा कि आपके पास इतना सा टाइम है बस, और वो तो अंकल अल्लाह को प्यारे होने वाले, थोड़ा सा रियलिस्टिक बना दिया करें।
एक और इसके अलावा भी कभी अंकल ठीक हो जाते हैं, जब वो रिश्ता लेने गए थे ठीक हो गए थे, भले चंगे हो गए, कभी उनके साथ पूरे पूरे डंडियाँ और वो पता नहीं पूरा पूरा सिलेंडर लेके चलना पड़ता है, कभी वो सिलेंडर उतार देते हैं।
हाँ भले चंगे हो गए। हाँ हाँ
एक अजीब ही बीमारी में मुब्तला है वो, वाकई किसी कौन सी आप संगीन बीमारी में वो हैं।
हम्म हम्म हाँ हाँ
अच्छा खैर, इसके अलावा वो बेचारा कवि खान गया, उसको किसी ने कोई वो घास ही नहीं डाली, तो कवि खान को जब पता था कि उसका ओवरऑल ही ट्रीटमेंट ही उस घर में किस तरह से, तो उसने किस तरह से अपनी नवासी वहाँ ब्याह दी।
मुँह ही नहीं दिया। हाँ हम्म शायद वो भी वही सोचता हो जो नुमान मकसूद ने बताया उसको, अपनी बेटी को, कि हो तो तुम शहजादी ही, चाहे मुझे पता था कि इसकी पहले से शादी हो चुकी है शहरोज़ की, लेकिन obviously you are you are the princess, तुम ही उसकी बीवी बीवी हो और ऑफिशियल बीवी तुम ही हो, चाहे उसने पहले से शादी कर रखी है, चाहे उसका बच्चा भी है, बट तुम तो हो सकता है कवि खान के जहन में भी, क्योंकि नाना है अपनी नवासी का तो भला ही चाहेगा, तो वो शायद चाहता हो कि मेरी जो नवासी है वो प्रिंसेस की तरह।
हाँ शायद। हम्म हम्म कहीं ना कहीं एक अच्छी बात इस इस ड्रामे की ये भी है कि यूजुअली हम जितनी भी पॉलिटिकल फैमिलीज देखते हैं, जो लोग रूल करते हैं फैमिलीज प्रॉपरली, हमने कभी उनके पर्सनल डायनामिक्स के बारे में कभी बात नहीं की, तो अगर कभी हमने उसके बारे में कोई स्टोरीज भी नहीं देखी, अगर तो ये वाकई फिक्शनल करेक्टर्स ही हैं, तो अब ये ज़िंदगी में पहली दफ़ा हमें वो देखने को मिलेगा कि उनको पर्सनली वो बेचारे किस किस शिट के साथ वो डील कर रहे होते हैं।
हम्म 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 हाँ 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 कभी भी नहीं की। हाँ हाँ। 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 क्या क्या इश्यूज हो सकते हैं? हाँ हाँ बिल्कुल ऐसे ही बिल्कुल ऐसे हाँ हाँ।
एक आपने मीडिया को भी वही वही स्टार्स वाली बात, लेकिन इधर शायद वो प्रेशर बहुत हाई लेवल होता है क्योंकि कवरेज बहुत हाई लेवल जानी होती है।
बहुत ज़्यादा। और ऊपर से आप का आपकी सारी चीज़ आपकी लाइफ उसके ऊपर डिपेंड करती है ना because politician तो है ही अवाम से तो इसमें वो भी सीन होता है।
हाँ, लेकिन मुझे बस वो एक एंगल अच्छा नहीं लग रहा जिस तरह वो शादी शादी is very highlighted part of that drama.
too much हो गया।
मतलब जब पॉलिटिक जब पॉलिटिक्स बेस्ड ड्रामा है ना तो उसमें बहुत ज़्यादा इस चीज़ को हाईलाइट नहीं करना चाहिए कि लव इज़ इम्पोर्टेंट, शादी इज़ इम्पोर्टेंट, ऐसा नहीं, मतलब I feel like.
हाँ शायद। हाँ। हम्म हम्म।
अच्छा खैर, मुझे एक बात कहनी थी आ, हद, आ, उसके हवाले से, अतिका ओडो के हवाले से।
अतीका ओडो? हम्म।
अतिका ओडो पिछले कुछ अरसे से I think since Humsafar वो इस तरह के करेक्टर्स ज़्यादा कर रही हैं, लेकिन आ, जो वो हमसफ़र में कर रही हैं वो इधर भी वही सेम ही कर रही हैं, उनमें कोई डिफ्रेंसिएशन नहीं है, I must वैरायटी नहीं है।
हम्म इसी तरह के हाँ हाँ। यार variety नहीं है।
मैं इधर ऐड करना चाहूँगा omair rana की मैं बहुत तारीफ़ करना चाहूँगा। वो अगर नेगेटिव करेक्टर करते भी हैं हर, तो वो कोई ना कोई एक डिफरेंट एंगल लेके ऐड करते हैं।
एलिमेंट ऐड करते हैं हाँ।
सो मैं अतीका ओडो को इस तरह से देख के थक गया हूँ, थक गया हूँ बहुत।
हाँ।
क्या मतलब अगर आप उनका अभी वही किसी तरीके खुदगर्जी भी चल रहा है और ये उन दोनों में सेम ही बॉडी लैंग्वेज है, सेम डायलॉग डिलीवरी है, सेम तरीके हैं, सेम एक्सप्रेशन है।
Every second character of hers is प्यार के सदके में भी यही था।
प्यार के सदके में भी यही था, हालांकि उसमें वो इतनी नेगेटिव भी नहीं थी, लेकिन बॉडी लैंग्वेज और डायलॉग सब, और इवन इनफैक्ट अभी कुछ अरसे में तो उनके कपड़ों के भी जो वो चीज़ें चल रही हैं वो भी सेम ही चल रही हैं।
हाँ हाँ। डायलॉग डिलीवरी सेम है। हाँ वो भी पहली एक दो एपिसोड में उन्होंने डिफरेंट किया था वो जो मैंने आपको कहा था कि मरियम नवाज टाइप अटायर उन्होंने अब वही उसी तरह के कपड़े पहनती जो हर ड्रामे में पहनती हैं।
हाँ हाँ हाँ।
तो
अच्छा खैर, इसके अलावा मैंने कहना था कि मैंने <laughs> ये दानिया की सहेली घर वापस कब जाएगी? कब से लाहौर आई हुई, लाहौर से आई हुई है, जा ही नहीं रही।
वो मेरे ख्याल में दानिया चलेगी ना शादी करके तो उन्होंने उसी को नवासी बना लिया अपनी क्योंकि उन्होंने दानिया को भी तो पाला है ना तो वो कहते हैं हम तुम्हें भी पालेंगे।
कितनी वैसे गलत बात है, फ्लॉ नहीं है।
हाँ वही है चली जाए अब बस करे।
अच्छा ठीक है, अच्छा ठीक है। अच्छा
लाहौर चली जाए वापस इस्लामाबाद आके बैठी है।
मैंने सुना है फरहान शहीद सईद भी हैं इस ड्रामे में।
हैं?
हाँ, उनका एक छोटा सा कैमियो आना है आगे जाके, छोटू सा, मतलब वो जो मैंने इंटरव्यू नहीं देखा था उनका कासिम अली मुरीद का, उसमें उन्होंने ये चीज़ मेंशन की थी।
ओके इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग हाँ हाँ। ओके।
इसके अलावा एक चीज़ मुझे बड़े अच्छे लग, लगी जब उसके करेक्टर मुझे मेरे लिए मैटर नहीं करता माल दौलत ये वो, कहते हो तुम्हारे पास है ना तो मैं इसलिए मैटर नहीं करता।
हाँ। हाँ हाँ।
<laughs> That point was so good.
हाँ हाँ सच है।
इसके अलावा एक और चीज़ मुझे एक और भी बड़ा अच्छा लगा था, वो जिसमें कहते हैं कि तुम्हारे लिए हम कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं ना, तुम्हारी कैम को और उसके बेटे को सनी नाम बताता है, तो तुम भी हमारे लिए कॉम्प्रोमाइज़ करो।
हाँ हाँ। हम्म हाँ। तुम भी हमारे लिए करो।
तो वो उस, वो उसको कितना चालाकी के साथ उधर जाके उसको इमोशनल ब्लैकमेल करता है।
हाँ। करता है। और ये होती ये रियल में भी होता है इस तरह से किया जाता है।
यस that. खैर हाँ, और इसके अलावा मुझे एक चीज़ पूछनी है कि कैम तो फॉरेनर है ना, तो इतनी फरफर उर्दू में क्यों बात कर रहा था उससे?
हाँ।
क्रिएटिव लिबर्टी दे दूँ
हाँ क्योंकि अभी कैम को दिखाया नहीं ना।
तो वो तो कहते हैं फॉरेनर है, उसका मज़हब ही नहीं चेंज करती।
तो
उन्होंने कही है ये बात, वो कहते हैं फॉरेनर है और वो मज़हब नहीं चेंज करना चाहती, तो it means कि वो उर्दू नहीं जानती।
फॉरेनर है ना। पाकिस्तान से फॉरेन गई होगी ना।
तुम बिला वजह गंदी गंदी क्रिएटिव लिबर्टियां दे रहे हो वैसे।
भाई वो पाकिस्तान से गई होगी फौरन, उन्होंने कहा है कि वो हमारे फौरन भाग गई,
वो पाकिस्तान से फौरन ही गई होगी, जैसे कुछ पॉलिटिकल पार्टीज फौरन ही चले जाते हैं ना, तो वो फौरन ही फौरन चली गई।
फौरन चले जाती हैं। हाँ शायद।
ठीक है, अच्छा खैर इसके अलावा शबीर जान मर चुके हैं, इसके साथ ही हम ड्रामा एंड करते हैं।
हाँ।
चलते हैं नेक्स्ट ड्रामा सीरियल की तरफ, जो कि मेरा तो आने वाले दिनों में बहुत फेवरेट होने वाला है, एंड that is Pinjra.
Pinjra
Ji Moon, Pinjra.
बहुत खूबसूरत है।
अच्छा, before starting I just want to add एक ऐसी चीज़ जो कि बहुत जनरली उस पर इम्पैक्ट करेगी। कहानी की स्टोरी इज़ वेरी डार्क, कहानी की स्टोरी, ड्रामे की स्टोरी इज़ वेरी डार्क, मैंने ये कहना था।
हाँ it is.
लेकिन जो उसका बैकग्राउंड स्कोर है ना, वो उसके इमोशंस और करेक्टर्स और उन चीज़ों को गिरा रहा है। Do you agree?
मैंने इतना इस चीज़ पे नहीं नोटिस किया।
वो जो पीछे चल रहा होता है टी नी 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 ऐसे कुछ चल रहा होता है ना, वो सीन्स को ना किल कर रहा है।
हाँ शायद, हाँ हाँ
वो उनका जो जो जिस इंटेंसिटी के साथ लगना चाहिए ना, लगना चाहिए वो उसको।
जिस जिन इमोशंस के साथ वो, हाँ
अब आप अब आप इस हवाले से देखेंगे ना तो अब आपको रियलाइज होगा, आपको नोटिस होगा, वो पहले नहीं होता, लेकिन मुझे ऐसा हो रहा है कि कुछ बड़े डार्क और बड़े सीरियस सीन्स में वो पीछे चलता हुआ अच्छा नहीं लग रहा होता।
I will नोटिस now. हाँ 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 सही है।
सो now कैरी ऑन.
हाँ कैरी ऑन। यार मैंने तारीफ फिर करनी है hadiqa kiani की यार, बहुत की थी, उनकी जितनी की जाए वो कम है।
किसकी करें, ज़रूर करें। आपने दोबारा में भी बहुत की थी, रकीब से भी बहुत की थी।
वो किचन वाला सीन कितना खूबसूरत था जब वो किचन में जाती हैं और बिला, अब देखो ना रियल लाइफ में भी यही होता है कि वो पंजाबी की कहावत है कि जोरावर ते वाह ना ते माड़े ते कड़मशाल।
That was so beautiful and that was so realistic कि आप अपना आ, पंजाबी में क्या कहते हैं,
हाँ realistic, रियलिस्टिक। गुस्सा अपने से कमजोर पे निकालोगे ना। पंजाबी में ही कहते हैं कि जोरावर ते वाह ना ते माड़े ते कड़मशाल।
सराइकी में पता क्या कहते हैं, यारां दी भाप उतारां ते।
हाँ अच्छा ओके ओके हाँ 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 बताना थे।
<laughs> हम कहते हैं चलो लैंग्वेज भी हम सिखाएं। सो यारां दी भा बुतारां ते उन्होंने की, तो वो बहुत मुझे प्यारा लगा बहुत।
हाँ बहुत प्यारा सीन था जब वो कप टूट जाता है और जो वो
और उसके बाद वो जो शिवर कर रही होती हैं,
बहुत हदीका कहाँ क्यों नहीं आपने, लेकिन अब भी कर रही हैं तो अच्छा ही कर रही हैं, ये नहीं कि धड़ाधड़ स्क्रिप्टें साइन किए जा रही, जो कर रही हैं अच्छा कर रही हैं।
हम्म हाँ हाँ हाँ। अच्छा एक चीज़ मुझे एक और इधर बड़ी यूजुअली एक नेपोटिज्म एक हमारा बहुत ही सवालिया निशान है।
हम्म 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 हम्म
अच्छा आई aashir wajahat नेल्ड it.
बहुत अच्छी एक्टिंग कर रहे हैं, बहुत अच्छी। वो लग ही नहीं रहा कि आशिफ, लग रहा है कि अजान है।
मुझे तो भाई आशिर वजाहत की बहुत ज़्यादा तारीफ़ करनी है कि इस तरह के नेपोटिज्म को तो मुझे कोई प्रॉब्लम, देखो नेपोटिज्म हर जगह होती है, ये एमी कंगना का दिमाग ख़राब है, उसने एक तो वर्ड निकाल लिया, उससे पहले नेपोटिज्म को ये वर्ड जानता भी नहीं था, तो उसके बाद से ये नेपोटिज्म नेपोटिज्म होने लग गया है।
हाँ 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 बहुत खूबसूरत। हाँ हाँ हर इंडस्ट्री में होती है। हाँ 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 कोई जानता ही नहीं था।
खैर आर्टिकल तो एटी सिक्स में भी मैंने आपको दिखाए थे, याद है तो।
हाँ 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 हाँ
आ, लेकिन the problem is कि इसमें ये है कि आप भी तो यही करते हैं ना, आप अपना बिजनेस कोई भी हो गैर को नहीं पकड़ाते, तो अब यही होता है, तो आप इन, इन जैसे लोगों को आप थोड़ी प्रायोरिटी देते हो।
हाँ। किसी गैर को पकड़ा सकते हैं? नहीं पकड़ाएंगे। हाँ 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 हाँ
सेकेंडली जब आप आ, आ गए हैं तो फिर आपके ऊपर बहुत प्रेशर है, फिर आप ऐसे aashir wajahat की तरह परफॉर्म करें, ठीक है, तो वो नज़र भी आता है ना।
बहुत खूबसूरत।
ये ना कि अब पिछले कुछ कई सालों से कई सालों से शहरोज़ सब्ज़वारी ड्रामों में आ रहे हैं, इस तरह का नेपोटिज्म मुझे नहीं पसंद।
हाँ।
उन उसके बरअक्स शहजाद शेख भी हैं, लेकिन उनकी एक्टिंग इम्प्रूव होती है, ठीक है, लेकिन मुझे शहरोज़ सब्ज़वारी का आज तक कोई भी करेक्टर याद नहीं है,
हम्म वर्सटाइल है, एक्टिंग में वर्सटाइल है वो, because वो फॉरगेटेबल होते हैं ना।
उनकी एक्टिंग में कोई बहुत ज़्यादा वैरायटी नहीं होती।
हाँ
सो यस, उस तरह के नेपोटिज्म से मुझे प्रॉब्लम है। aashir wajahat टाइप नेपोटिज्म मैं इंजॉय करूँगा इन फ्यूचर, <laughs> ठीक है।
बहुत खूबसूरत है। हाँ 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 हाँ।
सो स्टार्ट करें। <laughs>
अच्छा वो अबीर कितनी चुड़ैल है यार, उसको दुआ को कमरे से निकाल दिया कि मैंने फ़ोन यूज़ करना है।
हाँ हाँ,
तो अबीर एक्चुअली खुल के सामने आ रही है, वो वो उसको वो ना उस तरह की लड़की है जो सोचती है कि हर जो दुनिया की जो प्रिविलेज है वो लड़कों को क्यों मिले।
and that thing was so beautiful जब वो आ, वो कहती भी है उसकी माँ को कि भाई वो लड़का है वो, सो यानी कि ये भी एक प्रॉब्लम है कि आप वैसे अभी तक छोड़ा बच्चों की परवरिश से रिलेटेड अभी तक वो कोई पहले छोड़ नहीं रहे, लेकिन एक चीज़ मुझे थोड़ी प्रॉब्लम लग रही है कि ठीक है आ, पाबंदियाँ बुरी होती हैं, बहुत ज़्यादा पाबंदियाँ बुरी होती हैं, बहुत ज़्यादा छूट भी बुरी होती है, उसका भी एक इम्पैक्ट सुनीता के बच्चों में आना चाहिए, लेकिन उसकी अभी तक मुझे कोई झलक नहीं आ रही।
हाँ हाँ कि वो लड़का है, एक पहलू दिखाना है, कोई पहलू छोड़ा नहीं है बच्चों का। हाँ हाँ छोड़ नहीं रहे। हम्म हाँ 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 आएगा आएगा आएगा। अभी कहाँ दिखाएंगे, अभी तो ड्रामा शुरू हुआ है, अभी तो दिखाएंगे। अभी तो बेचारी दुआ शरीफों की तरह मस्कीनों की तरह बाहर बैठी हुई है, अल्लाह में दुख हुआ।
<laughs> वो that was so cute.
हाँ उसने कहा वैसे दोनों शौक हो गए कि ये बेचारी इधर क्यों बैठी है, अबीर के कमरे में क्यों नहीं है।
हाँ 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 अच्छा खैर थोड़ा उन्होंने, अच्छा मुझे एक और चीज़ भी डिस्कस करनी है कि जब उन्होंने सुसाइड, वो कह रहे हैं ना बोर्डिंग भेज देंगे तो सुसाइड भी कर सकता है, सिर्फ सुसाइड को मेंशन करके ऑब्वियस ना कि, आ, करने की ज़रूरत नहीं थी।
हम्म हाँ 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 हाँ
वहाँ पे हरेसमेंट भी होती है, वहाँ पे बुलिंग भी होती है, वहाँ पे सख्तियाँ चार गुना ज़्यादा होती हैं, वहाँ पे मार कुटाई भी होती है।
होती है। हाँ
आप तीन चार और इश्यूज भी कह जाती ना अगर, ठीक है आपने आगे ऑब्वियस सुसाइड को करना था, अगर आप वो ये तीन चार इश्यूज भी कर जाती डिस्कस तो शायद बड़ी हेल्प हो जानी थी, क्योंकि यस बोर्डिंग स्कूल्स में सेक्सुअल अब्यूज़ भी होता है, बहुत होता है, बुलिंग होती है, हरासमेंट होती है, फेवरिज्म होता है, ठीक है, जो गंदे बच्चे होते हैं उनकी हतक होती है, ठीक है।
हाँ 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 करना था। बहुत कुछ होता है, बहुत कुछ होता है। बुलिंग, हैरेसमेंट, फेवरिज्म होता है। हाँ बिल्कुल होती है।
सो यस बोर्डिंग स्कूल के इन सब इश्यूज को अगर वो हाईलाइट कर देती ना तो वो ज़रा डायलॉग खूबसूरत बन जाता था।
हाईलाइट करना है, हाँ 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 जी हाँ कह देती तो हाँ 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 सिर्फ एक चीज़ को हाँ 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 I agreed, I agreed.
मेरे मेरी एक ख्वाहिश थी वहाँ पे सिर्फ सुसाइड ऐड करके ना वो थोड़ा ऑब्वियस हो गया था, है ना, एग्री? ठीक है।
हाँ
सो उसके बाद आ, बस that's it, मेरा और कुछ भी नहीं है।
हाँ।
आपने कुछ और डिस्कस करना है?
अच्छा, मुझे खदीजा के करेक्टर में ना बहुत रियलिटी नज़र आती है। नॉर्मली आप देखें ना तो ड्रामों में जो बीवियाँ होती हैं वो गैर रिवायती होती है, बिल्कुल रिवायती बीवी है।
रिवायती एक वो भी नजर आता है और रिवायती प्रिटेंड करना भी नजर आता है कि वो बहुत सारी चीजें प्रिटेंड कर रही है, है ना?
हाँ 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 हाँ, मतलब वो अपने शोहर से ना इन्फ्लुएंस भी हो जाती है कि उसने शोहर को मनाने की कोशिश की कि इसको हॉस्टल, फिर उसने दो चार फवायद बताए तो वो मान भी गई ना।
हाँ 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 जी हाँ
रवायती बीवियाँ ऐसी होती है, शोहर के बाद जल्दी मान जाती हैं, तो इस तरह से है, बहुत ज़्यादा रियलिस्टिक है।
ऐसे ही है, ऐसे ही, ऐसे ही है। सो बहुत रियलिस्टिक है।
हाँ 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 हाँ
थोड़ा सा बस मुझे सुनीता वाला पा ऐसा सुनीता से कोई इशू नहीं है मुझे, प्लीज ये भी समझें।
हाँ हाँ the plot the plot Wajiha का प्लॉट,
Plot is is not वेरी क्या कह लीजिए कि बहुत स्ट्रांग नहीं है जितना स्ट्रांग खतीजा वाला पार्ट है, ठीक है।
हम्म, खदीजा का, हाँ।
वो उसमें थोड़े से लूप होल्स नजर आते हैं।
हाँ हाँ हाँ
अच्छा, एक चीज़ जो लास्ट वीक हम मिस कर गए थे, मैं इस दफ़ा मैंने कहा हमारे पास प्रॉपर नहीं प्रॉपर हमारे पास टाइम है तो हम डिस्कस कर लेते हैं।
हाँ थप्पड़, अच्छा, हाँ
मैंने कहा इस बार मैं ज़रूर करूँगा।
हाँ
episode 1 में वो जो बच्चा सिगरेट पी रहा होता है, वो वेप पी रहा होता है, वो मतलब लाइक वो कितना डार्क सीन था।
हाँ, बहुत खूबसूरत, और उस पर जो म्यूजिक चलता है, उफ,
हाँ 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 हाँ
बहुत खूबसूरत यार। इस बच्चे की एक्टिंग कितनी प्यारी है।
सभी की
मैंने इस बच्चे को पहली बार देखा है, मैंने सुना है कि उसने पहले काफ़ी काम किया हुआ है।
मैं अच्छा मैंने कभी देखा नहीं, लेकिन जितना ये तीनों मुझे बड़े यार ये तीनों बड़े स्ट्रांग हैं।
हाँ हाँ, क्योंकि गुड मॉर्निंग पाकिस्तान में, हाँ तीनों बहुत स्ट्रॉन्ग है।
अबीर भी, अजान और अबान, ये तीनों बहुत स्ट्रांग हैं।
हाँ, अजान, अभान, हाँ बहुत स्ट्रॉन्ग।
उधर मुझे थोड़ी मतलब फेवरिज्म की बात नहीं है, लेकिन आ,
चले छोड़ दें। हाँ हम्म हम्म दुआ फिर भी थोड़ी बेहतर है। वो जो है ना ज़ोहाब खान, वो वो अब वो अब ना एडल्टहुड में एंटर हो चुके हैं, वो उस तरह से किड नहीं रहे, उनके मुंह पे एडल्टहुड नजर आती है, एडल्टहुड नजर आती है ना अब।
उसके मुंह पे एक वो नजर आती है, शातिर करख्तगी नजर आती है। हाँ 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 that's it.
हाँ तो छोड़ दो,
So moving on. अच्छा बल्कि सॉरी सॉरी एक और चीज़ भी मैं ऐड कर लूँ, वो दोनों एज फेलो होंगे? नहीं मेरे ख्याल में नहीं, वो उससे बड़ा है, वो बड़ा है, aashir wajahat छोटा है।
नहीं है, नहीं है, बड़ा बड़ा आशु शाह छोटा है।
aashir wajahat उसमें भी था ना, कराची से लाहौर में, हाँ उसमें भी वो बच्चा था उसमें तो।
हाँ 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 हाँ,
Yes but aashir wajahat well done, ठीक है।
well done.
Moving on, Habs,
Fraud, Habs,
Habs करेंगे ना आप?
Habs कर लिया Fraud,
तो हब्स में जो Fraud नहीं हुआ?
तो Fraud में हब्स कर लेते फिर दबाओ।
हाँ <laughs> तो <laughs> तो चलते हैं जी Fraud की तरफ।
मुझे मुझे कंफ्यूज कर दी मैं है।
इस दफा तो आज तो Fraud पे मैंने बहुत मैं मैं जरा कर लूं तैयारी।
झाड़ दें झाड़ दें झाड़ दें।
चलते हैं Fraud की तरफ।
हाँ
जी मून शुरू करें।
यार, शजी के माँ बाप की जो आपस में डिस्कशन हुई, जब जहाँ पे शजी की माँ कहती है कि उसकी माँ तो बड़ी शातिर और चालाक और मगरूर, हमें क्यों नहीं दिखाया?
हाँ हाँ ये कोई एक सीन है जिस पे आपने बात करनी है कि हमें क्यों नहीं दिखाया?
क्यों कैंचियां चली हुई हैं?
इस एपिसोड में कितने सीनों पे बात करोगे जो हमें नहीं दिखाए?
हाँ हाँ, बहुत सारे हैं, बहुत सारे हैं, बहुत सारे हैं।
कितने सीन्स ऐसे हैं जो नहीं दिखाए? ऐसे फील हो रहा है। कौन सी एपिसोड थी? 24, ये ट्वेंटी फिफ्थ एपिसोड होनी थी, ऐसा लगता है ट्वेंटी थर्ड एपिसोड दिखाई ही नहीं है।
हम्म, बीच में से काट दी है। हाँ हाँ हाँ
इतनी घटिया एपिसोड, इतनी घटिया एपिसोड। मुझे स्टार्ट इसी से ही बात से करनी थी कि जो ख्याली बातें वो कर रही थी वो हमने कहाँ देखी,
हाँ हाँ हाँ, हमने तो देखी नहीं कि उसकी मुलाकात भी हुई है उससे, अस्मा अब्बास से।
और उसने उसको जज भी कर लिया है।
खैर अस्मा अब्बास का नाम ड्रामे में पता चल गया फाइनली, कलसूम।
कलसूम, मैंने भी लिखा है
<laughs> पूरे ड्रामे तेज किस्ते में कहता रहा भाई इसका नाम बता दे, अब कलसूम है उनका नाम।
कलसूम, बाजी कलसूम है वो।
हाँ हाँ, तो उनके सैलून का क्या नाम होगा? ओ सॉरी, उसकी बुटीक का क्या नाम है? कलसूम्स।
नहीं, हाँ नहीं, कुलसोम, कलसोन्स।
हाँ कलसूम्स होगा। ओके, खैर आप फ्लॉज की तरफ आए,
यार एक तो मुझे एक बात बताएं कि कैंचियो तो एक एक करके आएंगे, यार इस अस्मा अब्बास के करेक्टराइजेशन पे कोई काम नहीं हुआ?
कैंचियों की तरफ जहाँ जहाँ चली हैं।
उससे ज़्यादा लो बजट और लो क्वालिटी ड्रामा जो अभी हम आगे डिस्कस करने जा रहे हैं Qalandar, उसमें उनका प्रॉपर करेक्टराइजेशन हुई है, उन्होंने क्या कपड़े पहननी है, क्या हेयर स्टाइल करना।
हम्म, हाँ,
इधर आए दिन उनका हेयर स्टाइल चेंज हो जाता है, आए दिन उनके वार्डरोब चेंज हो जाती हैं,
वार्डरोब चेंज, कभी वो नाइटियां पहन के दो दो किस्तों में आ जाती हैं, कभी वो शलवार कमीज पहन देती हैं, कभी वो, हाँ,
कभी वो हाई जूड़ा कर लेती हैं, कभी वो बाल खोल लेती हैं, मतलब पिंस करके।
कभी वो नगों वाला नेकलेस पहन लेती हैं, कभी वो,
आ, ये चीज़ें मुन ये सिर्फ हम सोच रहे हैं या ये वैसे होता है ऐसे?
नहीं नहीं, मैं तो सोचता हूँ, मैं तो सोचता हूँ, हाँ
मैं सोचता, मैं खुद सोचता हूँ कि जैसे फॉर एग्जांपल उसी ही ड्रामे में आपने सबा कमर को रखा है, उसके करेक्टर पे प्रॉपर काम है, वो शुरू में भी मंटो पहनती है, वो आज भी मंटो पहनती है, मतलब वही उस तरह के कपड़े ही पहन रही है।
हाँ हाँ हाँ, उसी तरह के कपड़े पहनते हैं। हाँ
सो ये चीज़ें प्लीज़ छोटी छोटी डिटेल्स होती हैं, ये वाकई आंखों को चुभती हैं अदरवाइज कि ये एक करेक्टर पहले तो ऐसा था नहीं, अब दोबारा एक दिन एवं एवं देखें देखने को मिलेगा कि वो कर्ल बाल लेके आ जाएगी, ठीक है।
हाँ हाँ हाँ,
तो पता नहीं, तो एक तो ये चीज़ मैंने रियलाइज़ की थी। इसके अलावा एक और ख्याली सीन आया कि वो जो साइकाट्रिस्ट से कब मीटिंग हुई है
हम्म, हाँ, कब शान जो है वो जिमल को लेके गया था साइकाट्रिस्ट के पास और उसकी माया से मुलाकात।
और कब सबा और वो आई थी, उसने कहा ना कि मैं मिला था उनसे, कब मिल मुलाकात हुई?
हाँ, हमें नहीं दिखाया, हमें, हाँ हमें नहीं दिखाया, दो हो गई हैं।
एक और कैंची, कितनी कैंचियाँ हो गई हैं? दो हो गई हैं।
हाँ
तीसरी फिर अब मैं साथ साथ चल रहा हूँ ना फिर मुझे अच्छा एक वो कफन के कपड़े का कफन के कपड़े वाला आइकॉनिक सीन नहीं डिस्कस करना आपने?
हाँ, क्या था वो,
इतनी घटिया ब्लैकमेलिंग, इमोशनल ब्लैकमेलिंग
क्या था वो भाई? तुम मर जाओगे तुम्हें कफन नहीं देगा कोई, तुम्हारी बेटी इस काबिल नहीं है, कमाती नहीं है कि तुम्हें कफन ही ले दे, तुम कपड़ा लेके आ गए हो कि बेटी को इमोशनल ब्लैकमेल किया जाए। ये क्या है निसार साहब?
कि ये निसार
निसार साहब तो बहुत जाहिल हैं, कुछ और कहने लगा था, बहुत जाहिल है, बहुत बेगैरत है,
हाँ है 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 है, है कहो कहो और कहो, गालियां दो उन्हें मेरी तरफ से, बगैरत ही हैं।
मतलब बेटी को। और आपने कहा था अरसलान, आप याद रखें, मार्क, आपने कहा था मार्क my words कि अगर सबा कमर शादी कर लेगी मैंने ड्रामा छोड़ देना, अब उसके अगले एपिसोड में हो गई है शादी शान से।
जब उसने कहा था ना कि पूरा लेक्चर दिया था अपनी बहन को कि मैं शादी नहीं करूंगी, मैंने अपनी ज़िंदगी में कुछ बनना है, मैंने आगे बढ़ना है, मैंने बहुत एक्सपीरियंसेस देख लिए इस तरह के उस तरह के, तब आपने कहा था कि अगर ये शान से शादी करेगी तो मैं ड्रामा छोड़ दूंगा।
हाँ। लेकिन अब मुझे एंट्री कर रहा है ना, उसी घर में एहसन भी तो आ रहा है।
अच्छा सही, ओके।
लेकिन यार उनके कोई सीन नहीं दिखाते।
हम्म।
अच्छा खैर, दोस्त
अच्छा, ओ करेक्टर की जहाँ पे आप बात करते हैं ना, कंसिस्टेंटी, कंसिस्टेंटी, <laughs> वहाँ पे तूबा देखे ना, तूबा को उन्होंने जो है वो टैन कर दिया है।
कंसिस्टेंसी, कंसिस्टेंसी, हाँ
तूबा को सारी एपिसोड में गोरी दिखाया है, अब उसको टैन मेकअप कर दिया।
जी जी,
और आपने नोट किया है कि जो सबा कमर के घर का सीन था जहाँ पे कलसूम आती है वो बहुत डार्क था, ऐसे ऐसे घर में लाइट गई हो, क्यों है?
हाँ हाँ हाँ, वो नेचुरल दिखाने के लिए।
तो पूरा ड्रामा सुपर नेचुरल दिखा दिया, यहाँ पे नेचुरल दिखा दो। वाह ग्रेट।
<laughs> ग्रेट।
हाँ
अच्छा इसी के साथ मुझे एक और चीज़ ऐड करना है। अब तो खैर एक और चीज़ कि दोनों साइडों पे Fraud चल रहा है ना, कि लाइक एक तो एहसन का भी Fraud सीन चल रहा है, अब फिर वो उस बेटी को भी इसी सीन पे ला रही है कि भाई आप बताएं ना, सबा को ले आएंगे लेकिन उसकी बैक स्टोरी नहीं बताएंगे, तो ये भी Fraud ही है।
हाँ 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 हम्म, लेकिन हाँ लेकिन
लेकिन प्रॉब्लम is वो हमें वाकई अगर ये शादी कर लेती है ना, हमें वाकई ये ड्रामा रिव्यू नहीं करना चाहिए।
हम्म,
भला क्यों? उसकी दो रीजंस हैं। एक तो जितना करेक्टर हमें माया का अभी तक समझ आया है वो इस फ्लॉ के साथ शादी कर नहीं सकती,
हाँ हाँ, नहीं करेगी मेरे ख्याल में, बता देगी शान को, I guess.
फिर कोई इमोशनल ब्लैकमेलिंग आ जाएगी, फिर वो मुझे लगता है निसार साहब छुरी लेके खड़े हो जाएंगे, बेटा मैं बेटा ज़रा तुम खाना खा लो मैं मरने जा रहा हूँ, हैं?
हाँ बाबा, हाँ बाबा जी पक्के, बाबा जी पक्खे ना रस्सा लटका के ना ते थल्ले कुर्सी रख के खलो जाएंगे।
फिर वो बिला वजह वो उसकी बुआ का सीन आ, बुआ ही कहेंगे ना उससे,
शाजिया का सीन मैंने भी लिखा हुआ है कि एवें ही रैंडमली उसका सीन आ गया नाइल के साथ, क्या जरूरत थी?
उसको अब रियलाइज हुआ, अब दोबारा उस बेचारे की मलामत हो रही है मुझे, मुझे अच्छा माइला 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 और ये माइला है ही नहीं सीनों में।
हाँ हाँ माइला कहाँ है? हाँ माइला कहाँ है? माइला किसी और ड्रामे की शूट पे गई होगी ना, आजकल एक और ड्रामा कर रही है वो।
अच्छा धड़ाधड़ कर रही हैं। अच्छा एक और चीज़ मैंने कहनी थी कि सबा की फैमिली में
हम्म
आ, बड़े फैसले हो रहे हैं, वेयर is माइला?
तो ये तो आपने कह दिया।
हाँ मतलब वाकई उसकी शादी डिस्कस हो रही है ना, तो माइला नहीं डिस्कस हो रही।
हाँ
अच्छा लास्ट सीन जो मुझे जिस पे मुझे सबसे ज़्यादा गुस्सा आया वो जब एहसन खान और उसकी सास आपस में मिलती हैं और कहती हैं मैंने देख लिया था तुम कितने इंटरेस्ट, वो कब आया सीन?
हम्म हम्म
वो भी छुरी चल गई, तीन छुरियाँ चल गई, तो it means episode 23 नहीं था, ये ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव था, इसको 24 होना चाहिए था, 24 बीच में से कट गई है।
नहीं दिखाया, नहीं दिखाया। हाँ फाइव था। हम्म हाँ काट दिया बीच में। हाँ क्या हमें तो नहीं दिखाया ये सारा कुछ?
कहाँ आप कुत्तों की तरह इस एपिसोड इस Fraud को वहीं पे वहीं खड़ा है, ड्रैग कर रहे हैं और ड्रैग के साथ साथ आप सीन भी काट रहे हैं।
हम्म हाँ क्या चाहते हैं?
So worst worst drama of 2022, I must say, I must say.
सही बात, सही बात है।
सो वही बात है, लेकिन सबा की अच्छी एक्टिंग क्या अचार डालें अब अच्छी एक्टिंग का। अब आप अब बताएं, अब इधर अब मैं उसकी बदतारीफियां कर रहा हूँ, it means I love Mahira Khan, no जाके आप मेरा वो देखें, वही मैं बात कर रहा हूँ ना, जो अक्सर लोग कहते हैं कि अगर आप सबा की बदतारीफें करें तो it means you love Mahira के फ़ैन है, इसका मतलब आप सबा के वो हैं, एंटी हैं।
हाँ। तो इसका मतलब आप माहिरा के फ़ैन हैं। अगर माहिरा करें तो इसका मतलब है आप एंटी सबा। एंटी सबा हाँ।
ये बात नहीं होती, आप कंटेंट पे किसी स्टार को जज करते हैं।
हाँ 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 हाँ।
सो मूविंग ऑन, दो नए ड्रामे।
हाँ।
सबसे पहले चलते हैं जी Qalandar की तरफ। जी Moon Qalandar।
जो कि लिखा है समरा बुखारी ने, जिनका पहले हम देख चुके हैं परिस्तान।
हाँ
हम नहीं देख चुके, सॉरी हमने नहीं देखा, सॉरी एक एपिसोड से ज़्यादा वो देखा नहीं गया।
हाँ। हम्म
सिटकॉम था। आ, जो डायरेक्ट किया है वो साइमा वसीम ने, वो पहले असिस्टेंट डायरेक्टर रही हैं कुछ ड्रामों में, अब वो प्रॉपर उन्होंने डायरेक्ट किया है इस ड्रामे को। बहुत आ, जो है वो जिसको कहते हैं ना larger than larger than life उन्होंने, क्योंकि जियो के ड्रामे वैसे भी लार्जर देन लाइफ होते हैं।
जी जी
कास्ट में है इसके अस्मा अब्बास, कोमल मीर जो के Badshah Begum हम देख रहे हैं उसको एज अ
जी ऐशोदी
कौन सी आरा, रोशन आरा, Muneeb Butt, Noorul Hasan, Kashif Mahmood and various characters.
रोशन हाँ। पहले तो मुझे सबसे पहले ये अच्छा चलें करें,
तो ड्रामे की कहानी बताएं आप।
मैं बताता हूँ कि एक दो घर हैं, दूरी अदन है, वो जो भी दुआ मांगते हो कबूल हो जाती है।
दुरे अदन लड़की का नाम है। हाँ।
नंबर वन, मुझे एक रिलीजियस फैक्टर वाला ड्रामा नहीं चाहिए।
आपको मैं पिछले कुछ महीनों से अरसलान बताता जा रहा हूँ कि ड्रामों में रिलीजियस जो है ना सेंटिमेंट्स को लोगों के यूज़ किया जा रहा है, they are using.
Since खुदा मोहब्बत।
हाँ, अगर वो इतनी रिलीजियस लड़की है दुरे अदन, अब आया क्यों नहीं करती?
हाँ
खुदा और मोहब्बत सीजन वन में दिखाया था ना वो लड़की सादिया खान, वो प्रॉपर एक लगता था कि यार वो उस तरह से ये तो घर, घर से बाहर निकली है और वो पाइपों के साथ लोगों पे पानी फेंक रही है, खुद भी गीली हो रही है।
हाँ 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 हाँ।
What is this? ये इतनी Qalandar है, इतनी मलंग है, इसको पता ही नहीं है कि मैंने ज़िंदगी के साथ क्या करना है।
तो मलंग ऐसे होते हैं ना, उन्हें दुनिया दुनियादारी का नहीं पता होता।
अच्छा
हाँ वैसे अगर देखा जाए असूलन तो Qalandar के डेफिनेशन होती यही है।
देखा जाए तो डेफिनेशन यही है कि वो दुनिया से जो है ना वो बेनियाज होता है, लेकिन ये दुनिया से भी बेनियाज नहीं, कमाई भी करनी है इसने, दुपट्टे रंग रंग के, कपड़े रंग रंग के, अजीब रंग साज बनी हुई है वो अपनी तरफ से।
हाँ हाँ, वो कह रही थी, वो बेसिकली ये दिखा रहे हैं, वो रंगरेज बनाया हुआ है ना उसे, वो जो दुआ मांगेगी तो वो रंग ही जाएंगे उसी रंग में।
हाँ
बेसिकली ये वो एक मेटाफोर था।
यार मेरी बात सुने, आप जितनी भी नावल राइटर्स हैं निकल आए अब इस हीरोइन के इस कॉन्सेप्ट के, लड़की जो है वो छुई मुई सी है और वो सब कुछ कर लेती है और वो यतीम है और वो मस्कीन है और वो जिसको जिसको को पालता है ताया चाचा फुफ्फा खाला मामू, वो उस पर जुल्म करते हैं, उनसे सारे काम करवाते हैं, फिर उनके साथ अच्छा सलूक भी नहीं करते।
<laughs> कज़न पे आए ना ज़रा इसके।
निकल आए इस चीज़ से यार।
अच्छा यही वही राइटर है जिसकी मैंने इस बात पे तारीफ की थी कि परिस्तान में वो जो लड़की थी ना वो भी यतीम मस्कीन थी, लेकिन वो बड़ी शातिर थी, बट आ नाइस करेक्टर, मुझे वो बड़ा पसंद आया था, थोड़ा ऑफ बीट जाके।
हाँ वो बड़ी स्टैंड लेती थी अपनी चीज़ों में। हाँ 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 हाँ
और ये वही राइटर है जो अब फिर वही मस्कीनियत और यतीमियत पे आ गई।
हाँ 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 मुझे इम्प्रेस नहीं किया।
और सबसे पहले मुझे तो आप सब छोड़े ना, ये बताएं, मुनीब नवाज, मुनीब भट्ट, सॉरी, मुनीब नवाज कौन है?
हाँ, मुनीब बट, हाँ मुनीब नवाज कोई होगा।
डिज़ाइनर है वो।
हाँ
अच्छा खैर, मुनीब भट्ट इस ड्रामे में कॉलेज स्टूडेंट बने हुए हैं, क्या वो किसी भी हालत से कॉलेज स्टूडेंट लग रहे थे?
हम्म
क्या कहेंगे? पहले तो मुझे इस चीज़ का जवाब देना, मुझे प्रॉब्लम कोई नहीं है कि भाई करें, फिर मेहनत भी करें ना, वो लगे भी कॉलेज स्टूडेंट
जैसे माहिरा अगर बनी थी हम कहाँ के सच्चे थे में लगती थी, लगती थी, क्योंकि उन्होंने अपने कैरेक्टर पे काम किया हुआ था।
लगती थी। यस लगती थी, बिल्कुल लगती थी। जी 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 जी
इधर तो कोई काम नहीं है, इधर सारा काम जो है ना वो उसके ऊपर ही कर दिया, दुर्योधन के ऊपर।
हाँ हाँ
उन्होंने कहा हीरो क्या घास चरने, हम हीरोइन के ऊपर काम करते हैं।
हाँ। खैर इसके अलावा आपने वो देखी गुलनार एसपू पाक <laughs>
हाँ लंडे की पू बेचारी अच्छी है, मेहनत है, मेहनत की उधर, हाँ मेहनत नजर आती है।
क्या कहेंगे? मेरी पहले तो मुझे एक बात बताएं, पहले एपिसोड में वो एक्टिंग अच्छी कर रही है नो डाउट, लेकिन वो आ, उसका ना वो हील से पाँव मोच आ गई।
हाँ
पहले तो मुझे बात बताओ, इतनी तुम अमीर हो, मैंने तो लोगों को हील्स के साथ क्या कुछ करते हैं हमने नहीं देखा हुआ, जो लोग हील्स, तुम्हारा पाँव ही मुड़ गया,
हम्म हाँ हाँ नहीं वो किसको कहते हैं ना, वो नए अमीरों को क्या कहते हैं, नो दौलती है, नो दौलती शायद हो,
नो दौलती लग रही थी, पता नहीं वो तो कहता है ढाई लाख मेरा वो, हाँ पैसे दे के बॉयज हॉस्टल में घुस गई वो पैसे दे के।
और वो हॉस्टल पड़ ही गई है। हाँ हाँ
खैर सबसे पहले आसमा अब्बास के कह रहे केचरिश बिहेवियर पे क्या कहेंगे?
ओफ
Mixture of Eddie Baig and Saima Chaudhry and everyone.
यार वो इतना कैरिकेचरिश, इतना ओवर लार्जर देन लाइफ था कि उससे मुझे इरिटेशन होने लग गई।
वो तो बहुत बहुत मुझे उसमें से एडी बेग टाइप,
ऐसे जैसे किसी ने ना बैटरी उनके सेल भर दिए हैं चार्ज करके ना, तो उतनी इतनी चार्जिंग, इतनी बैटरी चार्ज अच्छी नहीं लगती है, थोड़ा सा कंट्रोल में रखना चाहिए।
हाँ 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 हम्म और
फिर आपका दवाना आया, लाल है बिलाल है जड़ा पन्नो लाल है,
हाँ वो भी कहा उन्होंने,
ਦਵਾਣਾ ਜਿਹੜਾ ਪੰਨੋ ਲਾਲ ਹੈ, ਲਾਲ ਬਿਲਾਲ ਹੈ, ਲਾਲ ਬਿਲਾਲ ਹੈ।
क्या था वो, लाल है वे लाल है लाल,
निकल आए जोक से यार। जियो वाले ऐसे ही करते हैं भाई।
और आगे से वो नाच भी रही हैं।
और इसकी रेटिंग जानी है अरसलान, इंशाल्लाह देखना आप आसमानों को छुएगी।
How do you know, how do you know?
लगता है जियो का है ना, इस तरह की लड़कियों को, इस तरह की लड़कियों को लोग बहुत पसंद करते हैं, मुझे पता है।
ऊपर से थोड़ा स्टार प्लस टाइप भी है।
दुर्योधन टाइप, मस्कीननी, यतीमनी, रोती धोती।
भाई मैं नीचे जाके ना दुर्योधन की Badshah Begum के पहले एपिसोड का लिंक डाल दूंगा, क्योंकि उसके पहले सीन में ही दुर्योधन नशे कर रही है।
क्यों? अच्छा ओके <laughs> सही, हाँ कर रही है, कर रही है।
Badshah Begum का जो पहला सीन है, नहीं कर रही उसमें नशे, ठीक है। सो अच्छा खैर एक और चीज़ मुझे बताएं कि आ, वो एक सीन होता है उसमें वो कहती है जाओ चिल्लम बदल के, और गरम गरम चिल्लम उठा लेती है, अजीब वो टारगेरियन बनी हुई है खलीसी, क्या
हम्म ये बेचारी Qalandar है, अब खुद ही तुमने कहा वो Qalandar है, उसको दुनिया का पता ही नहीं है। अब तुम <laughs> तो Qalandar है, वो कुछ भी कर सकती है।
गरम गरम उसे चिल्लम उठा ली, पागल की बच्ची।
हाँ
<laughs> क्या कहूँ मैं उसके ऊपर, बड़ा गंदा करेक्टर लिखा। ऊपर से वो डीजे डीडीएलजे टाइप जो उसने एंट्री डाली है मुनीब नवाज ने,
हाँ मुनीब बट तीन दफा तूने मुनीब नवाज कह दिया।
मुनीब मुनीब भट्ट ने, सॉरी, वो जो ट्रैक्टर पे बैठ के आया गांव। भाई हम गांव जाते हैं, हम तो कभी ट्रैक्टर पे नहीं बैठे इधर से उधर जाने के लिए, पेट्रोल ही बहुत लगता है।
हाँ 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 छोटा सा गांव है वैसे भी, तुम पैदल भी जा सकते थे, तुम्हें क्या जरूरत थी।
<laughs> मजाक के अलावा वो कहते हैं नहीं खुद ही चले जाओ पैदल। <laughs> क्या कहोगे तुम मुनीब भट्ट कि मुनीब नवाज?
हाँ यार ना करो अरसलान, तंग ना करो, बहुत बुरा ड्रामा है।
अच्छा अच्छा, इसके अलावा ना, अच्छा खैर, और मैंने ना गंदे गंदे फ्लॉज लिखे हुए हैं। अब मैं कहूँ कि इस ड्रामे को करना ही नहीं है तो फिर बंदा क्यों फ्लॉज डिस्कस करे, क्योंकि एक सीन में ना वो औरत चाय लेके जा रही होती है, उसमें चाय का एक कप यूं पड़ा हुआ है और वो चाय लेके जा रही होती है,
हाँ वो लेके जा रही है वापस लेके जा रही है, सबने पी ली है।
लेके जा रही होती है।
ठीक है, हो सकता है, हो सकता है, it can be like.
<laughs> मैं नहीं देखना ये ड्रामा, बहुत गंदा था, बहुत गंदा था।
हाँ Sorry to Taqdeer.
moving on, हाँ मूविंग ऑन जी Taqdeer, जी Taqdeer पहले मैंने देखा, मुझे लगा इसमें बड़ी कास्ट है, बहुत बड़ी कास्ट है, यस It is.
चलें। हम्म कौन सी?
वो केड़ी है जो
तो इतनी बड़ी कास्ट का नाम ही नहीं पता।
आपको पता, मेरे नाम नहीं ठीक, समी खान थे, इसके अलावा जावेद शेख थे, सबा फैसल थी, खालिद अनम थे, लड़की नहीं याद आ रही क्या नाम है, अलीज़े शाह।
अच्छा बताए। अच्छा अलीज़े शाह मुझे याद आ गई।
मैं ना अभी उसका रेफरेंस बड़ा गंदा देने लगा था, क्योंकि फिर वो बाद में मुझे पता लगा वो रेफरेंस ट्रू नहीं, वो फेक था।
चर्च वाला।
<laughs> एक और भी था,
अच्छा ओके छोड़ दे।
पता है आप लोगों को होगा, कोई जान जाएंगे उनको पता है।
हाँ हाँ।
खैर उन्होंने वजन बहुत, if you know what I mean, हाँ खैर उसमें वो रूमी बनी हुई है, उनका नाम है रूमी, और वो जो है ना हरकतें तो वैसे वैसी थी तकरीबन।
If you if if you know you know, if you know you know. हाँ अच्छा मेरे हम सफर वाली रूमी है।
<laughs> अजीब गंदा सा ड्रामा। तो पहले मुझे लगा कि वो हफ्ते में एक दिन आता है, वो हफ्ते में तीन दिन आता है जी, और घंटे घंटे का एपिसोड होता है।
हम्म रियली? Sorry we can not watch.
We can not watch. इसके अलावा कहानी is very pathetic.
Hmm hmm
दो भाई हैं, उनकी एक बहन है लाडली रूमी, और उनकी भाभियाँ रूमी से जलती हैं, और उस वाले घर में जाएं तो वहाँ पे भी दो भाई हैं।
hmm
आ, नहीं वहाँ पे कौन है, समी खान के घर में कौन है, समी खान के घर में भी यस दो भाई हैं, और उधर भी दो भाई जो उधर समी खान का जो छोटा भाई है उसने शादी समी खान से पहले कर ली है, लेकिन समी खान का घर पे राज है, और उनकी माँ जो है वो सिर्फ ड्रामे देखती हैं टॉक्सिक मैस्कुलिनिटी वाले, जहाँ पे सास और इसके अलावा ऐसी जहाँ पे सासें जो होती हैं और जो जहाँ पे बहुएं जो होती हैं वो चंडालनी होती हैं, और वो फिर वो अप, वही उसका कथारसिस अपनी बहू पे करती हैं।
hmm अच्छा। हम्म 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 अच्छा।
हालांकि उनकी जो सास हैं वो ज़्यादा चंडालनी है, वो हर वक्त मेकअप शेकअप भी करती रहती हैं, फिर उनकी बहू भी वैसे निकल आती है।
हम्म
सो कितनी कोई घटिया स्टोरी है, तो मैंने तो रियलाइज़।
चलो
और उधर वो जो इतनी छुन्नी बनी हुई है अलीज़े शाह, इतनी छुन्नी बनी हुई है, बुखार हो गया तो उनके भाई जो हैं वो जा ही नहीं रहे कहीं पे भी, वो हमारी बहन को बुखार हो गया, बुखार हो गया, तो ये इस तरह का सीन है,
हम्म छोड़ दें। Why we should not discuss this.
छोड़ने वाला ड्रामा है। so yes मैं Taqdeer नहीं देख पाऊंगा, सॉरी। नंबर वन, एक तो समी खान और अलीज़े शाह की कोई केमिस्ट्री नहीं है।
Alizeh Shah की जोड़ी या तो दिखाएं।
बाकी है कि समी खान को और कितना यार, एक समी खान को भी वैसे ना अब थोड़ा सा ना कोई रियलिटी चेक देने की सख्त ज़रूरत है कि प्लीज़ चेंज your acting का पैटर्न।
हम्म
मैंने पिछले कुछ अरसे से आपको हर बंदा ड्रामे में देख रहा है, मेरी बात सुनो, वो नीलम वाला कौन सा ड्रामा था
नीलम वाला ड्रामा था।
जिसमें ये नीलम के कज़न बने हुए थे,
नीलम वाला कौन सा ड्रामा था?
जिसमें उसने अपने हस्बैंड को कत्ल भी कर दिया है?
प्यार दीवानगी है।
प्यार दीवानगी में वो हैं, ब्रिक इसके अलावा तिनके के सहारे में वो हैं, इसमें वो हैं, क्या बोलते हैं Taqdeer में वो हैं।
हाँ हाँ हाँ।
इसके अलावा कोई और समी खान का ड्रामा याद है आपको?
अच्छा मैं सॉरी मैं इस टाइम एक चीज़ गूगल कर रहा था।
हाँ हाँ।
अ, समी खान और अलीज़े शाह की एज में काफ़ी डिफरेंस है।
कितना डिफरेंस है?
अ, समी समी खान जो हैं वो बयालीस साल के हैं और अलीज़े जो है वो है बाईस साल के।
और ट्वेंटी टू बाईस ट्वेंटी टू है ना?
बीस साल का फ़र्क है।
बीस साल का फ़र्क है।
Are they like age fellows in the in the drama? और उन्होंने दिखाया है कि okay
They are not like they are not age fellows but हाँ वो थोड़ा इतना, लेकिन वो फ़र्क इतना बड़ा नहीं दिखाया होगा। जितना बड़ा डिफरेंस इसमें है ना, इतना ज़्यादा डिफरेंस दिखाया हुआ हो सकती है, हो सकती है।
बीस बाप बेटी की उम्र हो सकती है बीस साल। हो सकती है एक बंदे की अगर उन्नीस साल में बेटी पैदा हो जाए तो वो
हाँ सो इसके अलावा एक और चीज़ जो जिसको बहुत ज़्यादा वो किया गया है, दोनों की केमिस्ट्री भी बहुत पथेटिक सी है।
नहीं बन सकती ना।
थोड़े से वो अब थोड़े से करख्त भी दिखाए हुए हैं समी खान, वो भी बड़े, वो करख्त लग भी नहीं रहे।
कास्टिंग किस तरह कौन कर रहा है? हाँ हाँ।
सो अजीब गंदा ड्रामा है।
छोड़ दें।
मैं वही कह रहा हूँ, आजकल समी खान हर जगह ही नज़र आई जा रहे हैं, फिल्म भी आ रही है उनकी यारा वे।
हाँ हाँ
तो आप अपना प्लीज़ क्वांटिटी ऑफ काम को थोड़ा कम करें, थोड़ा क्वालिटी पे तरफ जाएं।
हाँ। क्वालिटी की तरफ ही जाएं।
आपका कोई मुझे अभी तक लफंगे में भी थे ये, किसी भी चीज़ में ये इतने इम्प्रेसिव नहीं आ रहे।
तिनके का सहारा भी कोई इंप्रेसिव नहीं है। हम्म हाँ हाँ
सो यस, समी खान को अब कुछ डिफरेंट करने की सख्त ज़रूरत है।
हाँ सोचना चाहिए। हाँ उनको अपनी रीब्रांडिंग करनी चाहिए।
अपनी रीब्रांडिंग करें भाई, अजय देवगन टाइप कुछ करें, वो उसने भी अपनी रीब्रांडिंग की थी।
हाँ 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 रीब्रांडिंग की है।
तो इसी के साथ ही इस वीक के ड्रामे, कोई नया ड्रामा आ रहा है मून?
विमल से बाहर निकल आए हैं वो। नया ड्रामा नहीं आ रहा, बेटियां चल रहा है वो हम डिस्कस कर चुके हैं।
अच्छा, इसी के साथ ही हम चलते हैं कमेंट सेक्शन की तरफ।
हाँ बहुत थोड़े कमेंट हैं, थोड़े कमेंट हैं।
लास्ट क्या है? हाँ, कभी कभी आ जाते हैं, कभी कभी नहीं आते, लेकिन इस दफ़ा थोड़े पता है कितने?
हम्म हम्म है तेरह नहीं है, मुझे लगा तेरह है।
अट्ठाईस। जी अट्ठाईस है।
जब फिर सही है। Thank you.
<laughs> अच्छा ठीक है।
करें कमेंट से भर दें।
<laughs> कमेंट क्या?
मेरी मेरी कल सालगिरह है गाइस,
हाँ अच्छा ठीक है, सो होगी, चलो डिस्कस करें, शुरू करें।
कल मीनिंगफुल में डिस्कस होगी।
सबसे पहले तो ये कि Pinjra is super drama, इसमें और टोटल आर्मी ने कहा है और टॉपिक भी रे, रेस किए गए हैं, जैसे टॉक्सिक रिलेशन में वर्किंग वुमन किस तरह सर्वाइव करते हैं।
जी जी। हम्म
यस, ये इस वीक में थोड़ा और हाईलाइट हुआ।
हाँ हाँ।
हदीका की body language, dressing, even hair style and makeup suitable for character, agreed. Every parent even young generation should watch this drama.
या या
Yes, और इस दफ़ा भी हम हैशटैग चलाएंगे कि समझें अपने बच्चों को।
हाँ समझे बच्चों।
इसके बाद टोटल आर्मी वह कहती हैं जब शाह आलम को हार्ट अटैक हुआ था, शाहजहाँ की शाहजहाँ कितनी over acting, full over rated drama है ये, ओवर एक्टिंग ड्रामा जो मेरे ख्याल में वो कहना चाह रही हैं।
यस
कुल भाई कहते हैं आपको आपका बुलबुले सिटकॉम के बारे में क्या कहते हैं, लास्ट में बताएं। देखिए बुलबुले जो तब तक बहुत अच्छा था जब शुरू शुरू में आ, मोमो आई थी और शुरू के कुछ दस पंद्रह बीस एपिसोड वो सो गुड, आफ्टर that वो एक बहुत यकसानियत का शिकार हो गया, मतलब आप प्रेडिक्टेबल हो जाता है, वही कुछ और होता है।
बहुत ज़्यादा हर एपिसोड उठा के देख लें वही कुछ हो रहा है। एक नया बंदा या बंदी बुला लेंगे, उसके साथ पूरी एपिसोड कर लेंगे।
हाँ हाँ, सो इसलिए मुझे मैं बुलबुले को कोई बहुत बड़ा एक अच्छा सिटकॉम कंसीडर नहीं करता।
मुझे भी नहीं पसंद।
इसके इसके कंपैरिजन में जाएँ तो आप जाके देखें शाशलिक।
I also शाशलिक?
अब उसमें कितनी वैरायटी डाली हुई है, कितनी ज़्यादा वैरायटी डाली हुई है।
हाँ।
आजकल धड़ाधड़ लग रहा है पचास
यार सेम कैरेक्टर्स के साथ आप नादानियाँ देख लें।
नदानियाँ देखें, Nadaaniyan was so good, Nadaaniyan was so good, yes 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 yes.
नादानियाँ इतना अच्छा सिटकॉम था। हाँ हाँ हाँ। इतने
So Bulbule hit, अल्लाह ने उसको कमा रहे हैं, खा रहे हैं उसमें से, लेकिन ऑनेस्टली स्पीकिंग बहुत बदतमीज़ हो तुम, बस हंसो।
हाँ। ओके। चलिए।
लेकिन ऑनेस्टली स्पीकिंग मुझे बुलबुले कोई ख़ास पसंद नहीं है। उससे बेहतर इवन बहुत सारे और नाम आ रहे हैं मेरे दिमाग में।
हाँ हाँ हाँ।
Even Kadusi was much much better than ठीक है, उसके बाद कुल बॉय कहते हैं पुराना ड्रामा का, का भी रिव्यू करें जैसे कि दिल लगी ज़िंदगी गुलजार है वगैरह।
दूसरी तो एक कल्ट क्लासिक है।
जी ज़रूर इंशाल्लाह।
इंशाल्लाह।
हमारे कहते हैं I don't want I don't want to watch Pakistan dramas but after recommendation I watch Pinjra, but story drag हुई तो छोड़ दूंगा। I don't think so होगी। फिर इसके अलावा जन्नत कहती हैं सैटरडे सैटरडे को जीतो पाकिस्तान लगा हुआ था इसलिए Fraud की दो एपिसोड नहीं आई, शुक्र है।
नहीं होगी। शुक्र है शुक्र।
आ, फिर इसके अलावा एलेक्सिस the wolf पता नहीं क्या आर्चर कहते हैं मून भी हैं, शुक्र है याद आया वो जो मैं।
ओह। ये तुम हमेशा कहते हो ना।
अच्छा जन्नत है वो कहती हैं दरार का भी रिव्यू करें, मज़े का है वो भी, chauraha ख़त्म हो गया उसकी जगह Fraud का बेशक रहने दें, उसमें कुछ ख़ास नहीं है।
<laughs>
अच्छा प्रॉब्लम is जन्नत, हम कर तो सकते हैं दरार या फिर जो हमने वो बाल छोड़ा है, सो there is a problem.
हाँ।
हमें बड़ा अभी सच बताऊं पीछे देखें रात हो रही है, आ, इस इंसान ने इस कैमरे जो हमारी टीम वाली आई उनके आने के बावजूद होते हुए भी इसके दो तीन ड्रामे रहते थे।
हम्म।
सो हमारे पास आजकल इतना टाइट स्केड्यूल चल रहा है।
हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ।
मैं एक आप लोगों की तरफ से मेरा एक पेंडिंग गिव अवे है, मुझे इतना टाइम नहीं मिल रहा कि मैं मैं अलग कसम शर्टों का थैला दिखा देता हूँ, यहीं पीछे पड़ा है, लेकिन उसको अभी प्रिंटिंग के लिए जहाँ जाना है मिली मतलब इतना वक्त नहीं मिल रहा कि मैं घर से करीब ब्लॉक तक जाऊँ और उधर जाके वो प्रिंट करा के नहीं आऊँ।
हाँ हाँ। वो भी करें। हाँ। हाँ हाँ सही बात है। हाँ हाँ।
सो यस, थोड़ा सा अभी थोड़ा सा हम सेटल हो जाएं तो वो करेंगे। तो वबाल वबाल और दरार की तरफ से हमारी माजरत, क्योंकि अब अगर हम इन दोनों को शुरू करते हैं तो हमें वो पूरी बैक स्टोरी देखनी पड़ेगी।
लाइफ रूटीन में आ जाए। हाँ हाँ।
सो which is बीच में से शुरू नहीं कर सकते, which is not possible.
obviously बीच में से शुरू नहीं कर सकते।
इसके बाद राबिया अकरम कहती हैं I am watching Pinjra and I have two sons, my younger one is thirteen and is not good in studies but good in other skills. वो पेट्स का बहुत शौकीन है, like fish, chicks, cats, turtle.
माशाल्लाह माशाल्लाह।
मुझे ये चीज़ परेशान करती है कि स्टडीज़ भी ज़रूरी है ना, चाहे कुछ भी बने इन फ्यूचर, नो एक्सपेक्टेशंस। अच्छा राबिया, मेरे मैंने आपका एक कमेंट पढ़ा और I have a suggestion for you. अगर वो पेट्स में इंटरेस्टेड है तो उसको पेट्स से रिलेटेड किताबें ला के दें।
हाँ।
आ, बहुत सारी किताबें ऐसी होती हैं जिसमें जानवरों की मेडिकल चीज़ें और उनकी आदतें, उनकी साइकोलॉजी, उन पर चीज़ें होती हैं।
हाँ हाँ।
आप उनको वो किताबें ला के दें, वो पढ़ेगा तो there is a possibility शायद उसका शायद इन फ्यूचर वेट बनने का।
हाँ। वेटनरी हाँ वेटनरी।
इसके अलावा बाहर के मुल्कों में अब इधर भी रुझान देखने को आया है कि जानवरों की ट्रेडिंग पे कितना लोग कमाने लग गए हैं।
हाँ। हाँ। हाँ हाँ। बिल्कुल ऐसे ही है।
ठीक है, सो इतना अफ्रेड ना हो, कोई भी शोबा आप उठा के देखें तो उसमें कमाने के ज़राए ज़रूर होते हैं।
हाँ। हाँ। होते हैं होते हैं होते हैं।
सो yes, अगर वो इस तरह से तो आप उसको प्लीज़ जानवरों से रिलेटेड प्यारी प्यारी किताबें जहाँ पे उनकी इंफॉर्मेशन होती है वो ला के दें।
हाँ हाँ।
इसके अलावा सलमान सर कहते हैं literally more than half of the dramas I don't watch which you guys review, I catch up with the update of dramas by watching your show, thank you so much.
Thank you ji.
ड्रामों ज़्यादा ड्रामों के रिव्यूज़ देखने में मज़ा आता है, क्यूट।
हाय सदके।
इसके अलावा सलमान सर कहते हैं Pinjra नाम से ए प्लस चैनल पर भी ड्रामा आया था युमना जैदी का, उसमें जियो की स्टोरी दिखा जियो की स्टोरी दिखाई थी कि मर्डर के बारे में फीमेल्स को ज़बरदस्ती मकतूल के फैमिली में एज कंपनसेशन शादी कर दी जाती है।
मैंने देखा हुआ है ये ड्रामा।
Everyone did so good acting in that. उसके ओएसटी भी बहुत मज़े का था, मैंने मैंने नहीं देखा हुआ।
मैंने देखा हुआ है मैंने देखा हुआ बहुत अच्छा ड्रामा है।
सलमान ज़हीर के इसको वनी बोलते हैं ना, हाँ।
वन्नी हाँ।
इसके अलावा सलमान ज़हीर कहते हैं amazing episode as always. Farhan Younis कहते हैं हाँ हाँ Arslan I got your point,
Thank you. Job वाला जो आपने कहा था ना कि बगैर काबिलियत के भी जॉब मिल जाती है कुछ लोगों को।
खागा ऑफिस,
अरे हाँ हाँ हक लिखा होगा ना।
हाँ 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 ऑफिस, अच्छा।
हाँ।
इसके अलावा सलमान ज़हीर कहते हैं स्कूल में था वो आ, नशे नशी नशीब फराज वाला पैराग्राफ उर्दू को इंग्लिश में ट्रांसलेट करना होता था।
ज़िंदगी के नशीब व फराज़ का।
यस।
या।
इसके अलावा शगुफ्ता कहते हैं ड्रार और बबाल का रिव्यू क्यों नहीं करते वो मैंने आपको बता दिया। मोहम्मद अनस कहते हैं Pinjra boarding scene gave me Taare Zameen Par vibes, अगर ये ड्रामा उस फिल्म से इंस्पायर्ड भी है तो कोई हर्ज नहीं है, ऐसी कहानी, वो कह रहे हैं कोई हर्ज नहीं, ऐसी कहानियाँ भी आ, बना बनना बेहद ज़रूरी था पाकिस्तान में।
एक अच्छी बात है।
मैं पर्सनली अपने सोशल मीडिया पर प्रमोट करूँगा अगर ये ड्रामा छः से सात एपिसोड तक इम्प्रेस करता रहा। Sure, Hope so.
hope so.
इस बार इजी कुक कहती हैं lol I love Zambeel term and guys I always wanted to appreciate you for bringing up our childhood memories like Umro Ayyar की कहानियाँ etcetera.
हाँ।
Thank you so much. इसके अलावा एम एस के कहते हैं, ये मुझे बड़े फेवरेट हैं मेरे एम एस के, वो बड़ा अच्छा एक कंस्ट्रक्टिव करते हैं कमेंट।
हम्म। हाँ।
कहते हैं Zara Noor Abbas and Komal Mir were both over acting, even something odd said the same thing. Zara and Farhan get away too carried away, this is when the director should have intervened and tone down their scenes. वो जो हम अक्सर बात करते हैं, it's a disgusting because they are playing siblings.
हम्म हम्म। Ji.
Hundred percent agreed. इसके अलावा is was easy cooking कहते हैं सलाम bros, amazing show as always.
वालेकुम सलाम thank you.
I'm liking the Pinjra too, but obviously there are no, no set rules for uh, raising kids. I have seen strict parents, cool parents and friendly parents, but to be honest, there are different children in different family. 100% agreed. We say in Punjabi कि अल्लाह पाक दी तरफों ਸਿੱਧੇ ਹੋਣ ਤੇ ਸੱਤਾ ਖੈਰਾਂ, like some do uh, such hard work, invest in children totally, but they turn out spoiled.
हाँ हाँ हाँ। हाँ। और कुछ लोग बिल्कुल केयरलेस होते हैं उनकी औलाद इतनी अच्छी होती है।
मैंने देखे हैं, इतनी अच्छी नहीं। And some parents are very careless, borderline selfish, and children turn out very sensible.
हाँ।
P S I believe every parent has has their own baggage so they they treat their children accordingly. Otherwise, I guess most parents try their best.
या
Many duas.
या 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 that's that's true that's true that's true हाँ
I agree. Uh, that's true. अपनी तरफ से हर पेरेंट अपनी पूरी कोशिश करता है। अच्छा दीना कहते हैं आप दोनों ने बिल्कुल ठीक कहा कि आजकल के ड्रामे इतने सुस्त और वीक हैं कोई एक्साइटमेंट नहीं है। We don't wait for drama every week except for Habs. कोई ऐसा ड्रामा नहीं है आजकल टीवी पे जिसके लिए हम एक्साइटेड हो कर वेट करें। एंड एज ऑलवेज आप दोनों का शो ज़बरदस्त था मैंने बहुत ज़्यादा इंजॉय किया।
thank you शुक्रिया।
Thank you so much. Mirin's Wids Wids कहती हैं so glad I found this channel well thought out and enjoyable analysis of drama. Thank you so much and welcome to our channel क्योंकि हम हमेशा कहते हैं सारे दीवानियाँ जी।
Yes. वेलकम वेलकम
इसके बाद जीनियस बड्डीज कहती हैं अस्सलाम वालेकुम happy to see you both again.
वालेकुम सलाम।
Moon point of views on dramas are very interesting.
Thank you thank you
Pinjra drama were very near to my heart as I also a housewife and always took out my anger, my husband's bashing and bad behavior on kids. See, that's वही that's that coffee वाला सीन.
that very harsh reality. हाँ हाँ।
वो कह रही है ना वही वाली बात कि always took out my anger, my husband bashing and bad behavior on kids via slapping them on studies and controlling them a lot.
हाँ।
जैसे वो आ, अपने बेटे को जाके वो मारती है।
अबान को।
As I have no power to control my husband, so I took out my frustration like this. Uh, though it's my sick mentality, but I'm helpless and mostly I cried a lot after doing that with my kids. मैंने ना एक नई आजकल एक तरकीब सीख सीखी है जीनियस बट मैं मे भी शायद मैं आपको हेल्प कर, कर पाऊँ। आपने ना लेना है एक तकिया जब आप बिल्कुल फ्रस्ट्रेटेड हो जाएं तकिया को मुंह पे रख के ना जोर से चीख मारनी है फुल जोर से आपको बहुत काम डाउन करता है वो।
हम्म।
What do you think?
शायद मैं ट्राई करूँगा मैं ट्राई करूँगा।
आप भी ट्राई करो मैंने किसी को जैसे मैं ट्राई कर रहा हूँ वो आप हो जाते हो फ्रस्ट्रेटेड विच इज़ नेचुरल इसमें गलत बात नहीं है आप भर जाते हो लेकिन अब उस भरे हुए में ना अक्सर आप गलत गलत डिसीजन जैसे वो कहने हैं अपने बच्चे को मारती हैं ठीक है
कोई कोई हाँ। बट ये ना हमारी सोसाइटी के लिए एक शीशा है एक आईना है कि हस्बैंड्स जो हैं वो इतने कंट्रोलिंग हो गए इतने कंट्रोलिंग हो गए हैं कि वो वाइफ को सुनते ही नहीं है। और फिर वाइफ इवेंचुअली क्या करेगी? बच्चों पे ही निकालेगी वो और किसी के ऊपर नहीं निकाल सकती। तो ये सच है क्यों है? मैं नहीं समझ मुझे नहीं समझ आ रही लेकिन this is totally true. I have seen this in my life as well बहुत जगह पे। तो मुझे बहुत ज़्यादा ये इनकी बात पे मुझे बहुत दुख हुआ शायद मुझे थोड़ा सा रोना भी आया हो ये मैंने कंट्रोल कर लिया।
टच कर रही है आपको ये बहुत ज़्यादा। अच्छा खैर स्टे नहीं आपने खुश रहना है आप वादा करें हमारे साथ।
हाँ हाँ।
सो नेक्स्ट कमेंट पे चलें।
हाँ।
नेक्स्ट कमेंट स्टे here कहते हैं ज़ारा नूर एक्टिंग ऑन पॉइंट। इसके बाद डॉक्टर जे कहते हैं totally agree with Arslan regarding Kala Doria Samina Ahmed Khalid Naman.
हो सकती है।
I also felt the same but other critic that shows how engraved stereotypes are in our society.
It they prevail.
तुम अगर मेरी बात को तुम अगर डीपली समझो तुम लास्ट वीक तो मेरी बात समझे नहीं थे वो बात वही थी अगर वो हैं भी उन्होंने बताया नहीं है।
हम्म। हम्म।
अच्छा जैसे तुम कहते हो उन्होंने बताया ये भी नहीं है कि दोनों एज फेलो हैं देयर अ पॉसिबिलिटी वो छोटा भी हो लेकिन हमने पहली चीज़ ये हाईलाइट की कि वो डिफरेंस है।
हाँ। कि उनकी एज में डिफरेंस है। ठीक है।
अच्छा खैर अभी जैसे अभी हमने समी और उसकी भी बात की अलीज़े शाह शाह की उसमें मुझे एज से कोई प्रॉब्लम नहीं है प्रॉब्लम वो दोनों इकट्ठे केमिस्ट्री लग ही नहीं रही मतलब मेरा दिल ही नहीं मानता कि वो दोनों अच्छा कपल लगेंगे।
अलीज़े शाह की। हम्म। केमिस्ट्री की केमिस्ट्री नहीं है ओके। हाँ हाँ हाँ।
सो, इसके बाद जावेद जवाद शेख हैं वो कहते हैं टेंथ में थी। ज़िंदगी के नशीब फ़राज़ में ऐसे लम्हात भी आते हैं जब इंसान बिल्कुल नाउमीद हो जाता है। They were talking about me, they were talking about me,
ठीक है। हाँ तो उनकी भी ज़िंदगी में नशीब अफजार होंगे। Okay Jawad, I can understand, he is my friend.
they were talking about me क्यों?
कि उन्होंने मेरे बारे में कहा था ना, मेरी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा नशीब फराज है, अप्स एंड डाउन्स हैं।
किसकी ज़िंदगी में?
जवाद की।
अच्छा, they were talking about him, okay.
हाँ।
इसके अलावा शाहाना खान, शाहाना शाह कहती हैं बीबी का रिव्यू।
<laughs> हाँ वो था इस
ठीक है, इसी के साथ ही आज की कमेंट्स भी खत्म हुए। जा जाते मून कुछ कहना चाहेंगे? कल आपकी सालगिरह है, कल मून की सालगिरह है, सभी मून को अभी अभी के अभी हैप्पी बर्थडे का मैसेज करें।
कमेंट्स काफ़ी निकल आए हैं जी। हाँ, हैप्पी बर्थडे टू मी।
हाँ, और इसी के साथ ही आज का एपिसोड भी ख़त्म हुआ। कुछ आज कुछ फूलों जैसा, खुशबू जैसा कोई खुशबूदार मैसेज अगर आप देना चाहें तो, क्योंकि फूलों वाली शर्ट पहनी है ना आपने।
हाँ, फूलों वाली क्या शर्ट पहनी तो मैं फूलों के बारे में बात करूं कि फूल बने कांटे नहीं।
हाँ
<laughs> वो बचपन में पढ़ते नहीं होते थे, फॉरवर्ड मैसेज आते थे कि फूल की तरह बने कांटों की तरह नहीं, पता नहीं क्या, ये फूल के साथ कांटे भी आते हैं, इस तरह का कुछ।
हाँ हाँ, ऐसा हो बड़े कोई <laughs>
हाँ, बड़ी थर्ड क्लास चीप किस्म के होते थे वो, रोमांटिक लोग धड़ाधड़ फॉरवर्ड करते थे।
आई फील लाइक उन्हीं फॉरवर्ड मैसेजेस ने ना हमारे मुल्क में शायरी का कंसेप्ट को ख़त्म कर दिया। आई फील लाइक हाँ हाँ, they ruin they ruined our culture.
ख़त्म कर दिया। हाँ, हर चीज़ में फराज फराज घुसा के पहले उनको उसको सीरियस। हाँ हाँ हाँ, नहीं है, कोई भी शायर नहीं है, कहाँ पे है।
अब आपको पता है शायरी है ही नहीं कहीं। मैं कभी पुरानी चीज़ें देखता हूँ ना, शायर मतलब प्रॉपर मुशायरे हो रहे हैं, चीज़ें हो रही हैं, नो वन केयर्स।
और ये एक अदब का बहुत अच्छा पार्ट था शायरी, अब अदब भी नहीं है और शायरी भी नहीं है।
जी, और शायद शायरी की बेसिस पे हमें चीज़ों मतलब हम डीप डाउन मीनिंग समझना इजी था, तो लेकिन अब वो अब कुछ है नहीं, अब हमें सीधी सीधी बातें समझ आती हैं।
हाँ समझ सकते, हाँ बिल्कुल। अब ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ चलो यार, हाँ
तो इसी के साथ ही हमारा आज का शो ख़त्म हुआ। मज़ीद इस तरह की वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
सब्सक्राइब कर दो जी।
अब हम आपको मिलेंगे अगले हफ्ते। मुझे और मून को दीजिए इजाज़त।
जी, अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफ़िज़।